Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल के लिए ग्राम समाज और विकास से संबंधित जो 25 प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उसी के लिए यहाँ पर आज 50 प्रैक्टिस सेट आपको कवर करने हैं, जिसमें कि आप देखेंगे 50 प्रैक्टिस सेट हैं और 25 प्रश्न के होंगे। टोटल जो प्रश्न होंगे वो साढ़े बारह सौ MCQ होंगे टोटल। तो 50 MCQ का पूरा का पूरा मास्टर वीडियो है, आप इसको अच्छे से कवर कर लीजिए। 50 प्रैक्टिस सेट कवर कर लीजिए अच्छे से, आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। थ्योरी आप पढ़ते रहिए। थ्योरी की अगर बात की जाए तो थ्योरी में आपको ये एक बुक पढ़ सकते हैं अच्छे से। मेरे हिसाब से अगर आपको कवर करनी चाहिए तो घटना चक्र की जो आपकी 2022 एडिशन है, चैनल पर कवर कराया जा रहा है, इसको आप कवर करते चलिए। और साथ ही साथ अगर आप आपका अगर यूपी स्पेशल आपका अच्छा तैयार है तो ग्राम समाज विकास से संबंधित प्रश्न आपसे बिल्कुल अच्छे से सॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि आप देखेंगे 25 प्रश्न में 10 से 12 प्रश्न आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल से देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा टाइम न लेते हुए आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं और 50 प्रैक्टिस सेट को अच्छे से कवर करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्त, यदि आप हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को आप ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। तो आइए दोस्तों, प्रैक्टिस सेट नंबर वन से स्टार्ट करेंगे और 50 तक कवर करेंगे एक ही वीडियो में। तो प्रैक्टिस सेट नंबर वन, पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन सी भरतपुर में। दूसरा प्रश्न दे रखा है, परियोजनाएं हैं और उनके उद्देश्य हैं, यहाँ पर मिलान करना है। पहला दिया है स्वजल धारा योजना, तो इसका जो उद्देश्य है, स्वजल धारा योजना का उद्देश्य ग्रामीण जलापूर्ति करना है। जल जीवन हरियाली योजना का उद्देश्य वाटरशेड प्रबंध है। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना का जो उद्देश्य है वो है ग्रामीण रोज स्वरोजगार। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का जो उद्देश्य है वह गांव को जो है सड़क से संपर्क करना, ठीक है, तो ग्रामीण संपर्क है। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। तीसरा प्रश्न, अधिक उपज प्रजाति कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? ऑप्शन सी उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ। भारतीय किसानों की वित्तीय आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु अल्पकालीन ऋण कितनी अवधि के लिए प्रदान किया जाता है?
ऑप्शन ए बारह माह के लिए। अगला प्रश्न है, तीन प्रमुख उर्वरक उत्पादक संस्थाओं इफको, कृभको तथा आईपीएल द्वारा कृषकों की सामूहिक सुरक्षा के लिए चलाई जा रही योजना कौन सी है? ऑप्शन ए संकट हरण बीमा योजना। सस्यन गहनता कितने प्रतिशत से अधिक होने पर उसे गहन कृषि की उपमा दी जाती है? ऑप्शन ए दो सौ प्रतिशत। राष्ट्रीय सुरक खरपतवार विज्ञान अनुसंधान केंद्र कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन ए जबलपुर, मध्य प्रदेश। विश्व में कपास का सर्वाधिक क्षेत्रफल कहाँ पर पाया जाता है? ऑप्शन सी अपने प्यारे भारत में। सोयाबीन में तेल की कितनी प्रतिशत मात्रा पाई जाती है? ऑप्शन बी बीस से बाईस प्रतिशत। सरसों किस प्रकार की फसल है? रबी फसल है, ऑप्शन ए। गोकुल ग्राम योजना किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में जैनी एवं बौद्ध दोनों धर्मों का प्रसिद्ध तीर्थ कौन सा है? Option A Kaushambi. आगरा नगर की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन सी सिकंदर लोदी ने। शाह अब्दुल रज्जाक की दरगाह कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन ए बाराबंकी में। वर्तमान उत्तर प्रदेश राज्य की परिक्षेत्र को उत्तर वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो इसको ब्रह्मर्षि प्रदेश और मध्य प्रदेश के नाम से जाना जाता था। Option D correct answer, option D. अगला है आपका कि गुरु हाँ, गोविंद देव मंदिर, जगन मंदिर तथा मदन मोहन मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन बी बरसाना में। उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष होलिकोत्सव के अवसर पर लठमार होली का आयोजन किस स्थान पर किया जाता है? तो लठमार होली का जो आयोजन है वो बरसाना वृंदावन में किया जाता है। माफ कीजिए, हाँ बरसाना वृंदावन में, ठीक है। यहाँ पर एक्चुअली क्या है, इन्हें दो ऑप्शन दे रखे हैं, वृंदावन वृंदावन।
तो वृंदावन भी है, मथुरा है, गोकुल है, ठीक है। तो एक्चुअली क्या है कि जो बरसाना आपका है, है ना, बरसाना में मनाया जाता है। तो जो बरसाना है और नंदगांव भी है, यहाँ पर आपको लठमार होली के आयोजन किया जाता है। यहाँ पर आप ऑप्शन सी लगाइएगा, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही जवाब होगा। देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितने प्रतिशत भाग उत्तर प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन ए बाईस प्रतिशत। राज्य में चरागाह क्षेत्र है लगभग कितना? तो उत्तर प्रदेश राज्य में चरागाह लगभग चौंसठ हजार हेक्टेयर है, ऑप्शन सी। पशु टीकों का उत्पादन किसके द्वारा किया जाता है? पशु टीकों का ऑप्शन ए पशु जैविक औषधि संस्थान लखनऊ। भारतीय संविधान में कौन सा संशोधन पंचायती राज से संबंधित है? ऑप्शन बी तिहत्तरवां संविधान संशोधन। राज्य सरकार द्वारा शिक्षा मित्र योजना का प्रारंभ कब हुआ था? वर्ष दो हज़ार दो हज़ार एक, ऑप्शन ए। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, ऑप्शन ए। भारत खंडे संगीत संस्थान निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? ऑप्शन सी लखनऊ में। कजरी किस प्रदेश का लोकगीत है? ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। तो इसी तरह आपने 25 प्रश्न आपने Practice set 1 में कवर किया। बढ़ते हैं अगले Practice set नंबर 2 की ओर। पहला प्रश्न है, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम को किसने शुरू किया था? ऑप्शन सी राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? ऑप्शन डी कानपुर को। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परियोजना की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में। कौन सी कृषि पद्धति 21वीं सदी की कृषि हेतु आवश्यक मानी जा रही है? ऑप्शन सी पारिस्थितिकीय कृषि पद्धति, ऑप्शन सी। अन्न भंडारण हेतु अन्न में नमी की कितनी प्रतिशत मात्रा की संस्तुति की गई है? ऑप्शन बी 12 से कम। एफसीआई के खाद्यान्नों की आर्थिक लागत और निर्गमन मूल्य के बीच अंतर की प्रतिपूर्ति सरकार द्वारा कैसे की जाती है? ऑप्शन बी खाद्यान्न अनुदान द्वारा।
भारत में महिलाओं के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण है? माफ कीजिएगा, यहाँ पर आरक्षण की बात की गई है कि लोकसभा में आरक्षण है महिलाओं का, या राज्यसभा में है, या पंचायती राज संस्थाओं में, या मंत्रिमंडल में। तो आप जानते हैं कि महिलाओं का जो आरक्षण ना तो लोकसभा में है और ना ही राज्यसभा में है और ना ही आपके मंत्रिमंडल में है। आरक्षण की जो बात की जाती है वह पंचायती राज सिस्टम के अधीन की जाती है। ऑप्शन यहाँ पर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। जब आप घटना चक्र वाली जो सीरीज चलाई जा रही है वो आप जाकर अच्छे से कवर करेंगे, आपको मालूम चल जाएगा। आर्टिकल नंबर 243 डी में जो है वो साफ साफ बताया गया है और क्लास उसका थ्री है। तो ये सारी चीज़ें आपको जानकारी मिलेंगी कि मिनिमम जो है वन थर्ड आपको रिजर्वेशन महिलाओं का होना ही चाहिए। आगे बढ़ते हैं। सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट किस खाद्यान्न में पाया जाता है? ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब है, मक्का। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन डी देहरादून में। व्यापारिक स्तर पर अंगूर उत्पादन की कृषि को क्या कहा जाता है? Option B viticulture. धान के लिए सर्वाधिक उपजाऊ भूमि कौन सी है? ऑप्शन ए दोमट। नैमिषारण्य कहाँ अवस्थित है? तो यह उत्तर प्रदेश में सीतापुर में, ऑप्शन ए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की आग सर्वप्रथम राज्य के किस जिले में प्रस्फुटित हुई थी? तो सबसे पहले जो अठारह सौ सत्तावन की शुरुआत की गई थी, आप जानते हैं हिस्ट्री में आप पढ़ते भी हैं। तो ये अगर आप देखिए ग्रामीण समाज और जो आपका सिलेबस है ग्रामीण समाज का, अगर आपका उत्तर प्रदेश स्पेशल अगर आप प्रिपरेशन कर लिए अच्छे से तो 25 प्रश्न में 10 से मान के चलिए कि 10 से 12 प्रश्न तो आपके जो है वह यूपी स्पेशल से ही मिल जाएंगे, है ना। तो ग्रामीण समाज बहुत आसान है, थोड़ा चीज़ें आप पढ़ लो, बाकी आप यूपी स्पेशल अगर अच्छा है तो आपकी अच्छी खासी पकड़ रहेगी। ब्रजघाट, ब्रजघाट कहाँ पर अवस्थित है? तो ये ब्रजघाट जो है आपका जो अवस्थित है वह गढ़मुक्तेश्वर, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। भूदान आंदोलन किसके नेतृत्व में शुरू किया गया था? Option A Vinoba Bhave. Jaunpur की अटाला मस्जिद का निर्माण निम्न में से किसने कराया था? ऑप्शन ए इब्राहिम सरकी ने। नृत्य की कौन सी शैली उत्तर प्रदेश की देन है?
ऑप्शन बी कथक शैली। उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था का आधार क्या है? ऑप्शन बी कृषि। आशा किस कार्यक्रम की देन है? आशा। ऑप्शन बी राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन। पीडी पीसीडीएफ क्या है? पीसीडीएफ ऑप्शन ए दुग्ध से संबंधित एक संस्थान। ग्राम सभा का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो पंचायती राज सिस्टम का जो आर्टिकल नंबर 243 ए है, यहाँ पर बात की जाती है। जैसे कि आप पॉलिटी में डीपीएसपी पढ़ते हैं तो पंचायतों का जो गठन की बात की जाती है डीपीएसपी में, वो आर्टिकल नंबर आप कौन सा पढ़ते हैं? आर्टिकल नंबर 40 वहाँ पर बात की जाती है। यहाँ पर पंचायती राज सिस्टम आपके सिलेबस में है, आपको पढ़ना है आर्टिकल नंबर 243 से लेकर के 243 ओ तक। तो ये सारी बेसिक चीज़ें हैं। आगे बढ़ते हैं। पशु गणना की क्षेत्रों में कराई जाती है, तो पशु गणना नाम से ही आपको मालूम चल रहा होगा, ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में कराई जाती है। ऑप्शन सी। भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन डी प्रयागराज में। उत्तर प्रदेश कौशल सतरंग योजना का संबंध किससे है? उत्तर प्रदेश कौशल सतरंग योजना, ऑप्शन ए स्किल डेवलपमेंट से, कौशल विकास। निम्न में से कौन सा लोकगीत उत्तर प्रदेश का लोकगीत नहीं है? ऑप्शन सी ढोला मारू। चलिए अगला आपका प्रैक्टिस सेट नंबर तीसरा है। पहला प्रश्न है, किसी गांव के भूखंडों को एक विशिष्ट क्रमांक से दर्शाने वाला मानचित्र क्या कहलाता है? ऑप्शन बी खसरा। उत्तराखंड राज्य बनने से पहले उत्तर प्रदेश राज्य का आकार किस प्रकार का था? ऑप्शन बी सिंहवत। नाबार्ड एक शीर्ष वित्तीय संस्था है जो किससे बनी है? जो कृषि एवं ग्रामीण क्षेत्रों के विकास हेतु बनी है। ऑप्शन सी। सर्वाधिक पुरुष पुष्पोत्पादन करने वाला राष्ट्र कौन सा है? Option D Netherland. Indian Institute of Forest Management कहाँ पर अवस्थित है? Option B Bhopal. पर्माकल्चर किसका पर्याय है?
ऑप्शन ए पारिस्थितिकी कृषि। International crop research institute for the semi arid tropics कहाँ पर अवस्थित है? तो यह हैदराबाद में, ऑप्शन डी। मक्का का शीर्ष उत्पादक राज्य कौन सा है? Option B Karnataka. कृषि में विभिन्न किस्मों के उर्वरकों का उपयोग किस संतुलित अनुपात में किया जाना चाहिए? Important question. Option A four is to two is to one. सूर्यमुखी का जन्म स्थान कहाँ है? ऑप्शन बी उत्तरी अमेरिका। कुफरी किस फसल की किस्म है? कुफरी। ऑप्शन सी आलू। बागों का शहर नाम से उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर प्रसिद्ध है? बागों का शहर, ऑप्शन ए लखनऊ। इतिहासकारों के अनुसार लखनऊ का प्राचीन नाम क्या था? Option B Lakshmanpur. आमों का नगर किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी मलिहाबाद को। स्वतंत्रता से पूर्व वर्तमान उत्तर प्रदेश को किस नाम से जाना जाता था? संयुक्त प्रांत। लखनऊ में इमामबाड़ा का निर्माण किसने कराया था? ऑप्शन ए आसफुद्दौला। प्रसिद्ध चित्रकार मीर सैयद अली तथा अब्दुल समद किस शैली से संबंधित हैं? मुगल शैली, ऑप्शन सी। रबी की फसल कब बोई जाती है? अक्टूबर नवंबर में, ऑप्शन ए। उत्तर प्रदेश में उद्यान एवं खाद्य प्रसंस्करण नामक अलग विभाग कब गठित किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। राज्य में महिला डेयरी योजना का प्रारंभ कब हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे, ऑप्शन बी। चलिए अगला प्रश्न है कि ग्राम सभा के सदस्य कौन होते हैं? दो ऑप्शन इधर दे रखे हैं आपके, दो ऑप्शन इधर है, बताइए। ग्राम सभा के सदस्य, यहां पर आपका सही जवाब है ऑप्शन डी, मतदाता सूची में जो पंजीकृत मतदाता हैं वही ग्राम सभा के क्या हैं, सदस्य होते हैं। सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब की गई थी?
वर्ष 2000 में, ऑप्शन ए। शासकीय चमड़ा संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? शासकीय चमड़ा संस्थान आगरा में, ऑप्शन ए। पंडित विष्णु नारायण भारत खंडे जी के प्रयासों से Mary's college of Hindustani music की स्थापना लखनऊ में कब की गई थी? वर्ष 1926 ईस्वी में। अंतिम प्रश्न है प्रैक्टिस सेट नंबर तीसरे का कि काला सोना नाम से किस फसल को जाना जाता है? काला सोना, ऑप्शन ए अफीम को। अगला सेट है आपका प्रैक्टिस सेट नंबर फोर। पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग भूमापन में नहीं किया जाता है? तो जरीब का उपयोग ही होता है, कंपास भी है, पायरोमीटर है, लेकिन थियोडोलोमाइट का प्रयोग नहीं होता है, ऑप्शन सी, क्योंकि इसके द्वारा एक सर्वेक्षण का एक महत्वपूर्ण यंत्र है। ठीक है, अगला है आपका, उत्तराखंड के गठन से पहले उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक उच्च पर्वत शिखर का कौन सा हुआ करता था? उच्च पर्वत शिखर, ऑप्शन डी नंदा देवी। सघन कृषि क्षेत्र का कार्यक्रम कब शुरू किया गया? वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। सघन पशु विकास कार्यक्रम कब चलाया गया? ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौसठ पैंसठ में। प्रसिद्ध अलोपी देवी का मंदिर उत्तर प्रदेश में कहां पर अवस्थित है? ऑप्शन ए प्रयागराज में। भारत में सामान्यतः खेती की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? ऑप्शन सी मिश्रित खेती। उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग को किन देशों की सीमाएं स्पर्श करती हैं? ऑप्शन बी नेपाल। जानते हैं कि उत्तर प्रदेश केवल और केवल एक ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, वो नेपाल कंट्री के साथ। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन बी मेरठ में। पंजाब के अलावा बासमती चावल के निर्यात क्षेत्र की स्थापना किस राज्य में की गई है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। मूल्य स्थिरीकरण कोष की स्थापना का अनुमोदन किन फसलों के लिए किया गया है?
ऑप्शन ए चाय, कॉफी, रबर, तंबाकू। सावित्रीबाई फुले गरीब बालिका शिक्षा मदद योजना किस वर्ष आरंभ की गई थी? वर्ष 2012 में। उर्दू कवि मिर्जा गालिब तथा संगीतज्ञ उस्ताद फैयाज खां का जन्मस्थल कौन सा है? Option B Agra. जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ का जन्म कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन सी काशी में। सिराज हिंद किस नगर का उपनाम है? Option C Jaunpur. कंदरा अथवा मिर्जापुर शैली के चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए विंध्याचल की शैलाश्रयों व गुफाओं से। वाराणसी स्थित काशी विश्वनाथ मंदिर तथा दुर्गा मंदिर किस शैली से उत्कृष्ट उदाहरण हैं? किस शैली के हैं? तो यह है नागर शैली, ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र का है? ऑप्शन सी चरकुला नृत्य। उत्तर प्रदेश का गेहूं उत्पादन में कौन सा स्थान है? ऑप्शन डी पहला। महोबा किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो महोबा का पान है, ऑप्शन बी। गोकुल पुरस्कार योजना किससे संबंधित है? दुग्ध उत्पादन से। भारत में भूदान आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो आप जानते हैं, रिपीटेड हो गया क्वेश्चन एक तरह से। संत विनोबा भावे, ऑप्शन सी। प्राथमिक एवं उच्च विद्यालयों के जर्जर भवनों के निर्माण के लिए कौन सी योजना का संचालन किया जा रहा है? तो यह योजना है प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में स्थित संस्थान कौन सा है निम्न में से? आपका सही जवाब हो जाएगा cloth research institute, option B. Bharat के विभिन्न भागों में प्रचलित जैन विधाओं का राष्ट्रीय संदर्भ में अध्ययन, शोध एवं विश्लेषण हेतु जैन विद्या शोध संस्थान की स्थापना वर्ष 1990 में कहां पर की गई थी? Option B Lucknow. झूला, होरी, रसिया उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र के लोकगीत हैं? तो यह ऑप्शन यहाँ पर ए आपका सही जवाब है, ब्रज। और इसी के साथ practice set number four complete होता है। Practice set नंबर फाइव, पहला प्रश्न, शुष्क खेती में वार्षिक वर्षा कितने सेंटीमीटर से कम पाई जाती है?
पचहत्तर सेंटीमीटर से कम। शिवालिक पर्वत श्रेणी किस क्षेत्र में स्थित है? ऑप्शन ए हिमालय के दक्षिण में निम्न भागों में। केंद्रीय धान संस्थान कटक के वैज्ञानिकों द्वारा विश्व का प्रथम अति उत्तम धान का नामकरण हुआ है। ऑप्शन डी लोनी श्री। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? ऑप्शन बी शारदा नहर। भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ पर की गई थी? गोविंद बल्लभ पंत है, आप जानते हैं, यह पंत नगर में है। ऑप्शन डी। ड्रिप सिंचाई पद्धति का जन्म स्थान कहाँ माना जाता है? Option B Israel. नई राष्ट्रीय कृषि नीति में किस विकास लक्ष्य, कृषि विकास लक्ष्य कितने प्रतिशत निर्धारित किया गया है? ऑप्शन सी चार प्रतिशत। खेती की वह कौन सी प्रणाली है जिसमें किसान का राज्य से सीधा संबंध होता है? ऑप्शन बी काश्तकारी खेती। उत्तर प्रदेश किस प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है? Option D Gondwana land. इजारेदारी व्यवस्था किस गवर्नर जनरल की शासनकाल में शुरू की गई थी? Option C Warren Hasting. शाही इकाई व्यवस्था पूरे भारत में कब लागू की गई थी? एक जनवरी 1826। Option B. Radha Swami मत का मुख्य केंद्र दयालबाग उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? दयालबाग। Option D Agra. रासलीला कहाँ का लोक नृत्य है? रासलीला। ऑप्शन ए ब्रज क्षेत्र। पेठा नगरी उपनाम से प्रसिद्ध राज्य का कौन सा नगर है? Option B Agra. निम्न में से मुगल शैली का प्रमुख चित्रकार कौन सा है? ऑप्शन डी सभी की सभी। सितार एवं तबले का आविष्कार किसने किया था? Option B Amir Khusro. Syed Salar मेला कहाँ लगता है? ऑप्शन ए बहराइच में। भारत का प्रथम डिजिटल राज्य कौन सा है? Option A Kerala. निम्न में से कौन सा रोजगार छतरी योजना का प्रमुख उद्देश्य है?
ऑप्शन सी, अनुसूचित जाति का सर्वांगीण विकास करना। राज्य में दुग्ध विकास से संबंधित कौन सा कार्यक्रम संचालित है? सभी के सभी ऑप्शन यहाँ पर डी आपका सही जवाब होगा। उत्तर प्रदेश में नया सवेरा योजना किससे संबंधित है? श्रमिक बालकों से, ऑप्शन सी। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। उत्तर प्रदेश के किस जिले में एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज नहीं है? ऑप्शन सी, आगरा में। माफ कीजिएगा, आगरा में तो है। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन डी, सहारनपुर में नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी आंसर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर की वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में ब्रज क्षेत्र के अभिलेखों, पांडुलिपियों, दुर्लभ ग्रंथों तथा क्षेत्र की संस्कृत आदि के लिए वृंदावन में कौन सा शोध संस्थान की स्थापना की गई थी? चार ऑप्शन दे रखे हैं, यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, वृंदावन संस्थान, वृंदावन। क्या है? वृंदावन संस्थान है। आगे बढ़ते हैं, तो याद रखना है, ठीक है, वृंदावन, यहाँ पर आप शोध संस्थान भी कर सकते हैं, ठीक है, तो वृंदावन शोध संस्थान है। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। संपूर्ण राज्य में तथा विशेषकर बुंदेलखंड में प्रचलित वीर रस में गाया जाने वाला लोकगीत निम्न में से कौन सा है? आपका सही जवाब हो जाएगा आल्हा है, ऑप्शन बी। तो इसी के साथ आपने प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव को कंप्लीट कर लिया। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स है। पहला प्रश्न है कि वृक्षों तथा झाड़ियों की कृषि जिसमें उनका संरक्षण तथा संवर्धन होता है क्या कहलाता है? Option A arboriculture. Shivalik पर्वतमाला को हरिद्वार के निकट किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन बी नहाना के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय आलू संस्थान, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन बी शिमला, हिमाचल प्रदेश में। कुफरी भी है, लेकिन इसका जो रीजनल होते हैं क्षेत्रीय है ना, उसमें आता है क्षेत्रीय अनुसंधान स्टेशन में। तो ऑप्शन बी यहाँ सही जवाब है। भारत में समग्र मछली उत्पादन में किस क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक है?
ऑप्शन ए अंतर्देशीय। Central arid zone research institute कहाँ पर अवस्थित है? Central arid zone research institute Jodhpur, Rajasthan में। भोरी क्रांति किससे संबंधित है? ऑप्शन सी उर्वरक से। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल कौन सी है? ऑप्शन सी गेहूं। आंवले का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? ऑप्शन डी प्रतापगढ़। कपास के कीटरोधी पौधे अनुवांशिक इंजीनियरिंग द्वारा एक जीन को निविष्ट कर निर्मित किया गया है, जो लिया गया है। किससे लिया गया है? जीवाणु से, बैक्टीरिया से। भूमापन में जरीब लाइन के आरंभ तथा समाप्त होने के स्थान क्या कहलाते हैं? ऑप्शन डी मुकाम। सर्वजन हिताय सर्वजन हिताय शहरी गरीब आवास मालिकाना हक योजना का आरंभ कब हुआ था? वर्ष 2009 में। कुंभ मेले का उत्तर प्रदेश के किस नगर में आयोजित होता है? कुंभ मेला जैसा कि आप जानते हैं, ऑप्शन ए प्रयागराज। बीरबल का जन्म कहाँ हुआ था? बीरबल जालौन में। नाथनगर राज्य के किस नगर का उपनाम है? नाथनगर। Option A Gorakhpur. किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए एक अलग विभाग खोला था? Option B Akbar. तोता ए हिंद किसे कहा जाता है? तोता ए हिंद अमीर खुसरो। बिहार, रसिया, आल्हा आदि लोक गीतों की परंपरा प्रदेश में कहाँ पर पाई जाती है? तो किस प्रदेश में है? उत्तर प्रदेश। बिहार, माफ कीजिएगा, बिरहा है, रसिया, आल्हा, ठीक है। जैसे आप डिटेल में पढ़ते हैं तो बिरहा पूर्वांचल का हो जाता है, रसिया आपका ब्रज है, आल्हा बुंदेलखंड, ठीक है। ग्राम पंचायत सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? ग्राम पंचायत सदस्यों का ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है, पाँच वर्ष का। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा नई कृषि नीति कब घोषित की गई? वर्ष 2005 में। देश का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? Option A उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में आधुनिक शिक्षा व्यवस्था की नींव ब्रिटिश शासकों द्वारा कहां पर रखी गई?
तो कहाँ रखी गई थी? प्रयागराज में, ऑप्शन बी। राज्य में माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का गठन कब किया गया? वर्ष उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में। निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान लखनऊ में स्थित नहीं है? ऑप्शन डी, भारत कला भवन, क्योंकि भारत कला भवन लखनऊ में न होकर के कहाँ है? वाराणसी में पड़ जाता है। ठीक है, चलो। लोक कला एवं जनजातीय संस्कृति संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन सी, लखनऊ में। लावणी रोहेलखंड का लोकगीत है तो पावार पाठ किस क्षेत्र का लोकगीत है? पावार पाठ तो यह जो है आपका बुंदेलखंड का है, ऑप्शन बी। इसी के साथ आपका practice set number six complete होता है। अगला Practice set नंबर सेवन है। पहला प्रश्न है, वसूली कीमत सामान्यतः किस स्तर पर निर्धारित की जाती है? वसूली कीमत ऑप्शन ए, बाजार कीमत से कम पर। मिड डे मील योजना के तहत पका पकाया भोजन कब दिया जाने लगा? वर्ष 2004 ईस्वी से। अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान कहां पर लगाए गए थे? वायनाड जनपद में। लखनऊ में उत्तर प्रदेश प्राविधिक विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई? ऑप्शन ए, वर्ष 2001 में। अधोलिखित में किसमें प्रोटीन की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? ऑप्शन ए, सोयाबीन में। अमरूद उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा प्रसिद्ध है? लखनऊ, प्रयागराज। झूम खेती किन क्षेत्रों में होती है? ऑप्शन डी, पूर्वोत्तर प्रदेशों में। छठी शताब्दी में वर्तमान उत्तर प्रदेश में कितने महाजनपद थे? ऑप्शन ए, आठ। आयरन की सर्वाधिक मात्रा किसमें पाई जाती है? ऑप्शन ए, सेब में। भूमापन के दौरान एक जरीब की लंबाई पूरी हो जाने की अस्थायी निशानी के रूप में जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है वह क्या कहलाता है? ऑप्शन डी, सुआ। पत्राचार शिक्षा संस्थान कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन बी, प्रयागराज में। ललितपुर जिले में स्थित है।
Option C Deogarh. राज्य में शुक्रताल नामक स्थल किस जिले में स्थित है? Option A Muzaffarnagar. Chandrashekhar Azad कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन ए कानपुर में। मुगल काल में चित्रकारी के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी की सभी। सब्जियों की व्यापारिक खेती को क्या कहते हैं? Option B olericulture. नकटैया मेला कहाँ लगता है? ऑप्शन ए वाराणसी में। उत्तर प्रदेश में रजा पुस्तकालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए रामपुर में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? डिस्ट्रिक्ट दे रखे हैं और आम की प्रजातियां हैं। मलिहाबाद जो आम है लखनऊ से संबंधित है, सफेदा कानपुर, माफ कीजिएगा सहारनपुर है, जबकि चौसा की बात की जा रही मेरठ से, बिल्कुल गलत है। लंगड़ा वाराणसी, यह बात बिल्कुल सही है। यहाँ पर जो चौसा दे रखा है विशेषकर ये आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में तो हरदोई से संबंधित हो जाता है, हरदोई से, ठीक है। बौद्धों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल सारनाथ प्रदेश के किस नगर में निकट स्थित है? Option A Varanasi. Bateshwarnath मंदिर प्रदेश के किस नगर में है? बटेश्वरनाथ या पटेश्वर मेला भी लगता है, आप जानते होंगे, पशु मेला है, आगरा है, तो बटेश्वरनाथ मंदिर आपका आगरा। निम्न में से किसका गठन वर्ष 2008 में किया गया था? राज्य मुक्त विद्यालय परिषद का, ऑप्शन डी। धन्वंतरि चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए लखनऊ में। आचार्य नरेंद्र देव अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध विद्या शोध संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? ऑप्शन ए लखनऊ में। कहार जाति द्वारा शुभ अवसरों पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? कहार जाति। ऑप्शन बी धीवर नृत्य। तो इसी के साथ आपको प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन आपने कंप्लीट कर लिया। बढ़ते हैं अगले प्रैक्टिस सेट की ओर। नौ, प्रैक्टिस सेट नंबर एट। पहला प्रश्न, कृषि में युग्म पैदावार का आशय क्या उगाने से है?
ऑप्शन बी, एक ही साथ दो फसल। भूमि सुधार के विषय में भूमि सुधार किस सूची से संबंधित है? जैसा कि आप जानते हैं हमारे संविधान में जो सातवीं अनुसूची, वहां पर तीन लिस्ट दी गई हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो जो भूमि सुधार सब्जेक्ट है, विषय है, यह किस सूची के अंतर्गत आएगा? यहां पर आपका सही जवाब हो जाएगा राज्य सूची का विषय है, ऑप्शन सी। पूंजीवादी खेती किन देशों में प्रचलित है? पूंजीवादी ब्रिटेन एवं संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन बी। केंद्रीय विपणन समितियों का कार्य क्षेत्र होता है? ऑप्शन सी, जिला स्तर पर। गुलाबी क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? गुलाबी क्रांति झींगा उत्पादन से। भारत में दुग्ध उत्पादक राज्यों में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए, प्रथम स्थान। भूधारण प्रणाली की रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत भारत में किसने की थी? रैयतवाड़ी व्यवस्था, ऑप्शन डी, थॉमस मुनरो। उत्तराखंड के गठन के साथ उत्तर प्रदेश के कितने जिले पृथक हुए? ऑप्शन सी, 18 जिले। सामाजिक वानिकी योजना को कब प्रारंभ किया गया था? ऑप्शन सी, वर्ष 1976 ईस्वी में। राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब हुआ था? ऑप्शन सी, वर्ष 2004 में। माननीय काशीराम हथकरघा पुरस्कार योजना की शुरुआत कब की गई थी? ऑप्शन बी, वर्ष 2008-9 में। सारनाथ का प्राचीन नाम क्या था? ऑप्शन डी, इसीपतन या मृगदाव था। दधीच आश्रम उत्तर प्रदेश राज्य में कहाँ स्थित है? दधीच, ऑप्शन ए, सीतापुर। पीला सोना नाम से किस फसल को जाना जाता है? जैसे कि अभी आपने प्रीवियस सेट में देखा आपने कि काला सोना जो अफीम था, अब यहाँ पर पीला सोना आपको बताना है। ऑप्शन ए, सरसों को। किस मुगल शासक के काल में चित्रकला अपने चरम पर थी? जहांगीर। उत्तर प्रदेश राज्य में चित्रकला विकास हेतु वर्ष दो वर्ष 1911 ईस्वी में कला एवं शिल्प महाविद्यालय की स्थापना कहाँ पर की गई थी? Option A, Lucknow. Uttar Pradesh का सर्वाधिक प्राचीन संग्रहालय निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है?
Option B, Lucknow. जौ के उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? Option B, Rajasthan. उत्तर प्रदेश में उत्पादित आम को किस नाम से प्रचारित किया जाता है? Option B, नवाब। गांव का नक्शा क्या कहा जाता है? गांव के नक्शे को, गांव के नक्शे को सजरा कहा जाता है। उत्तर प्रदेश में किस कमीशन की सिफारिश पर विश्वविद्यालय शिक्षा को माध्यमिक स्तर की शिक्षा से अलग कर दिया गया? Option C, Sadler commission. Vidyavahini परियोजना संबंधित है किससे? माध्यमिक शिक्षा से। राष्ट्रीय प्रसार सेवा की स्थापना किस वर्ष की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में राजकीय अभिलेखागार कहाँ स्थित है? प्रयागराज इलाहाबाद में। बुंदेलखंड के किसानों द्वारा फसल कटाई के अवसर पर कौन सा नृत्य किया जाता है? सैरा नृत्य, ऑप्शन ए। और इसी के साथ आपका practice set number eight complete हो जाता है। Now practice set number nine. पहला प्रश्न, पादपालय एक सुविधा है। ऑप्शन सी, नियंत्रित परिस्थितियों में पौधों को उगाने के लिए। दूसरा, जरीब संरक्षण में, जरीब सर्वेक्षण में क्षेत्र को किस ज्यामितीय आकृति में बांटकर नापना आसान हो जाता है? ऑप्शन ए, त्रिभुज। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में किस प्रकार की खेती की जाती है? दियारा खेती। वर्तमान में उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? ऑप्शन बी, दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। उत्तर प्रदेश में तराई के क्षेत्र के अंतर्गत कौन सा जिला नहीं आता है? Option C, Saharanpur. निम्नलिखित जोड़े में से किसमें उत्तर प्रदेश संपूर्ण देश में अग्रणी है? तो गेहूं में भी है, जौ में भी, मूंगफली में, गन्ना में। Option A. भारत में न्यूनतम समर्थन कीमतें सरकार द्वारा वर्ष में कितनी बार घोषित की जाती हैं?
ऑप्शन बी दो बार। उत्तराखंड में उत्तर प्रदेश के कितने मंडल गए? यानी जब आप जानते हैं जब बंटवारा हुआ था, यानी जब विभाजित किया गया था कब, तो 9 नवंबर 2000 को जब उत्तराखंड राज्य का गठन किया गया 9 नवंबर 2000 ईस्वी को, तब जो है कितने मंडल जो है गए थे उत्तर प्रदेश से अलग होकर, आप कहोगे दो मंडल, ठीक है, दो मंडल। उनका नाम रहा, जैसे कि आप जानते हैं, एक तो गढ़वाल हो जाता है और एक है कुमाऊं, तो दो मंडल जो है वो अलग हुए थे, ठीक है। अब उत्तराखंड पहले नाम जानते हैं क्या हुआ करता था, उत्तरांचल था ना, 2006 के बाद इसका उत्तराखंड नाम हो गया। चलो अगला प्रश्न है आपका कि केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? Option B Manipur. खेती के वह कौन सी प्रणाली है जिसमें किसान का सीधा संबंध राज्य से होता है? वह प्रणाली है काश्तकारी खेती, ऑप्शन ए। वर्ष 2008 में 10 से 19 वर्ष की बालिकाओं के स्वास्थ्य से संबंधित कौन सी योजना आरंभ की गई थी? सलोनी स्वास्थ्य किशोरी योजना, ऑप्शन बी। आगरा नगर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो आगरा नगर की स्थापना वर्ष पंद्रह सौ चार ईस्वी में जानते हैं कि सिकंदर लोदी ने की थी। निम्न में से किस स्थान को ब्रह्मावर्त तीर्थ कहा जाता है? ऑप्शन बी बिठूर को। निम्न में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? ऑप्शन डी गन्ना। मुगल काल में कौन सा चित्रकार प्राकृतिक दृश्य एवं पशु पक्षियों के चित्रण में माहिर था? तो वो थे मंसूर, ऑप्शन बी। वाराणसी में भारतीय कला परिषद की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1920 ईस्वी में। कुषाणकालीन कला का सर्वश्रेष्ठ संग्रह निम्नलिखित में से किस संग्रहालय में सुरक्षित है? Option C Mathura. चना के उत्पादन हेतु आवश्यक मिट्टी कौन सी है? हल्दी, हल्की, जो हल्की दोमट मिट्टी है वह चना के उत्पादन के लिए उपयोगी है। संतरा उत्तर प्रदेश के किस जिले में पैदा किया जाता है? संतरा। आंवले का अगर पूछा जाता है तो आप जानते हैं प्रतापगढ़ है। अगर संतरे का पूछा जाता है तो आपको सहारनपुर लगाना है।
राज्य में कृषि जलवायु प्रदेशों की संख्या कितनी है? ऑप्शन बी नौ। उत्तर प्रदेश में रामकथा संग्रहालय किस स्थान पर है? रामकथा संग्रहालय ऑप्शन डी अयोध्या में। उत्तर प्रदेश में बौद्ध संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? बौद्ध संग्रहालय ऑप्शन डी गोरखपुर। लखनऊ के किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज को विश्वविद्यालय का दर्जा कब प्रदान किया गया? ऑप्शन यहाँ पर ए आपका सही जवाब है, वर्ष 2002 ईस्वी में। पौधे की सामान्य वृद्धि के लिए मिट्टी का पीएच मान कितना होना चाहिए? मिट्टी का पीएच मान यहाँ पर सही जवाब है छः से साढ़े सात के मध्य होना चाहिए। उत्तर प्रदेश में रामनवमी के अवसर पर पुरुष महिलाओं का रूप धारण करके निम्न में से कौन सा नृत्य करते हैं? वह होता है जोगिनी नृत्य, ऑप्शन ए। और इसी के साथ आपका practice set number nine complete हो जाता है। Now practice set number ten. देश के कृषि क्षेत्र के सर्वाधिक भाग पर खाद्यान्न फसलों को उगाया जाता है। दूसरा स्थान किस वर्ग की फसलों का है? ऑप्शन बी तिलहनी फसलों का। एग्री उड़ान योजना का उद्देश्य किससे है? एग्री उड़ान तो किसानों को बिजनेस स्किल्स से लैस करना, ऑप्शन ए। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? Option D doctor M S Swaminathan. जबकि जो नॉर्मन बोरलॉग हैं, आप जानते हैं यह विश्व की हरित क्रांति के जनक हैं। यहाँ पर आपका ऑप्शन डी सही जवाब है। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब किया गया था? नवंबर 2004 ईस्वी में। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल कौन सी है? सही जवाब होगा ऑप्शन डी गेहूं। सबके लिए आवास मिशन 2022 का प्रमुख लक्ष्य कौन सा है? सबको आवास उपलब्ध कराना, ऑप्शन ए। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए प्रथम। हरित क्रांति का सर्वाधिक सकारात्मक प्रभाव किस पर पड़ा?
ऑप्शन बी, गेहूं के उत्पादन पर। निर्मल ग्राम योजना का संबंध किससे है? ऑप्शन सी, ठोस एवं अर्धठोस कचरे, मलमूत्र के स्वच्छ निस्तारण से, जिसका जानते हैं निर्मल ग्राम जो निर्मल भारत रहा, स्वच्छ भारत के नाम से है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। स्वच्छ भारत मिशन जो अभियान है इसका शुभंकर क्या है? तो अब जानते हैं चश्मा बना होता है गांधी जी वाला, ठीक है। तो ये चश्मा बना होता है जिसमें कि लिखा होता है स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब होगा। नोटों पे आपको अक्सर मिल जाता है। देवा शरीफ उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो देवा शरीफ मेला आप जानते हैं, यह आपका ऑप्शन बी बाराबंकी। राज्य में किस स्थान पर बेगम समरू द्वारा एक प्रसिद्ध चर्च बनवाया गया था? बेगम समरू, सरधना, ऑप्शन बी। किस राज्य अथवा किन राज्यों ने पंचायती राज संस्थाओं में स्त्रियों के 50% आरक्षण को वैध किया है? जैसा कि आप जानते हैं आर्टिकल नंबर 243 डी, 43 डी में कहा गया है कि जो है not less than one third reservation, यानी आपको 33% जो है रिजर्वेशन देना ही देना है, मिनिमम है, ये संविधान में लिखा है। अब को, कोई कोई स्टेट है जिसमें कि 50% भी है, तो वही यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो इस राज्यों में जो 50% आरक्षण को वैध किया है, इसमें आप देखेंगे वह हिमाचल प्रदेश है। ऑप्शन यहाँ पर आपका कीजिएगा, यहाँ और होना चाहिए ऑप्शन इसकी उसमें, हाँ, हिमाचल प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी बिल्कुल सही जवाब होगा। सभी के सभी जो राज्य दिए हैं यहाँ पर पंचायत में देखेंगे तो 50% जो है आरक्षण दिया गया है महिलाओं को। जहांगीर के शासनकाल में वह चित्रकार कौन था जो मानव कृति एवं छवि चित्र बनाने में माहिर था? ऑप्शन बी बिशन दास। वर्ष 1946 ईस्वी में ललित मोहन सेन ने ग्राफिक विद्या की शुरुआत कहाँ पर की थी? Option A Lucknow. Bharat में मुक्त व्यापार क्षेत्रों की स्थापना की गई विकास के लिए। तो भारत में मुक्त व्यापार क्षेत्रों की जो स्थापना हो गई की गई है वो किसके विकास के लिए? आपका सही जवाब होगा निर्यात उद्योगों के विकास के लिए। सरसों की खेती किस फसल के साथ मिश्रित रूप से की जाती है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब है ऑप्शन डी सभी की सभी।
माल्टा का उत्पादन कहाँ पर किया जाता है? तो मेरठ में भी होता है, वाराणसी में भी, सहारनपुर में भी। ऑप्शन डी सही जवाब है। प्रसिद्ध नौचंदी मेला हिंदू मुस्लिम भाईचारे का प्रतीक, जहां देवी नवचंदी का मंदिर और बड़े मियां की मजार स्थित है, प्रतिवर्ष लगता है। तो नौचंदी का जो मेला है वह मेरठ में लगता है, ऑप्शन सी। और इसी के साथ जानते हैं हिंदू मुस्लिम भाईचारे का एक और महोत्सव होता है, जिसे कि आप सुलह कुल महोत्सव कहते हैं, जो कि आगरा में होता है, वो भी हिंदू मुस्लिम भाईचारे की बात करता है। और यहाँ पर मेले की बात की गई है तो यह नौचंदी मेरठ मेला है, मेरठ का। उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद का गठन किस वर्ष किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। उत्तर प्रदेश राज्य के राजस्व का मुख्य स्रोत क्या है? तो ये चीज़ें अक्सर आपसे जो पूछी जानी है या बजट से संबंधित पूछी जाएगी। तो राजस्व का यहाँ पर आंसर जो है होगा वह व्यापार कर है। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है तेईस नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? विश्वविद्यालय दे रखे हैं और उनकी संख्याएं दे रखी हैं। पहला ऑप्शन दिया है कि कृषि विश्वविद्यालय की संख्या उत्तर प्रदेश में चार है, तो पहला तो सही है। दूसरा दिया है कि चिकित्सा विश्वविद्यालय सात हैं, जो कि गलत है, ठीक है, क्योंकि चार ही है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सुमेलित नहीं है, बी आपका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन बी। केंद्रीय विश्वविद्यालय छः हैं, तकनीकी भी दो हैं, तो आपका यहाँ पर दोस्तों बी सही जवाब है, ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इधर आपके त्योहार महोत्सव दे रखे हैं और राज्य दे रखे हैं, कौन सा किस राज्य से संबंधित है और कौन सा ही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। बिहू असम का है, बिल्कुल सही है। ओणम जो है आंध्र प्रदेश का दे रखा, जो कि गलत है क्योंकि यह केरल का होता है, जो कि फसल की कटाई के दौरान जो है ये होता है। पोंगल तमिलनाडु का है, तो ये बिल्कुल सही है। और बैसाखी यह जो है पंजाब का, ये भी सही है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option B. नवाब वाजिद अली शाह ने किस नाम से ठुमरी की बंदिशें तैयार की हैं? अख्तर पिया, ऑप्शन ए। तो दोस्तों इसी के साथ आपका प्रैक्टिस सेट नंबर दस कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं आगे। Now practice set number eleven.
पहला प्रश्न है कि धारणीय कृषि का अर्थ क्या होता है? धारणीय कृषि। ऑप्शन सी, भूमि का इस प्रकार प्रयोग किया जाए कि उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे। रोजमर्रा के इस्तेमाल में लाए जाने वाले निम्न में से कौन सा पौधे का फल भाग है? ऑप्शन ए सौंफ। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस एक का कुल वन क्षेत्र जो है वो न्यूनतम है? Option A Sikkim. सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत किस राज्य का है? Option D Himachal Pradesh. भूमि विकास बैंक निम्नलिखित का एक अंश है। ऑप्शन डी सहकारी उधार ढांचा। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक उत्पादन वाली तिलहन फसल कौन सी है? ऑप्शन डी सरसों। कृष्ण क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? ऑप्शन सी वैकल्पिक ऊर्जा। 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में किस प्रकार की खेती होती है? ऑप्शन बी आर्द्र कृषि। छिड़काव सिंचाई किन स्थानों के लिए सर्वोत्तम विधि के रूप में मान्य है? रेगिस्तानी क्षेत्रों में। सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो इस कार्यक्रम की जो शुरुआत की गई थी वह वर्ष उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में खेल का सामान बनाने का सबसे बड़ा केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन सी कानपुर। तो ध्यान देना, यहाँ पर मेरठ वेरठ मत लगा देना, ठीक है। मेरठ नहीं आगरा कहीं आए तो लगा दो आप लोग। यहाँ पर सबसे सामान बनाने का, खेल की सामान बनाने का सबसे बड़े केंद्र की बात की जा रही है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका कानपुर ही है, ठीक है। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ आयोजित होता है? पशु मेला आपका सही जवाब हो जाएगा सोनपुर में। और सोनपुर है कहाँ पर? तो ये है आपका बिहार में, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन ग्रामीण प्रशासनिक अधिकारी नहीं है?
ऑप्शन ए नगर निगम ward councillor. Option A. Mohammad Fakir Ullah किस मुगल शासक का दरबारी चित्रकार था? Option B Shahjahan. राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ स्थित है? Option B Lucknow. प्रसिद्ध कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पद्मावत की देवनागरी लिपि में लिखी गई प्राचीनतम पोथी उत्तर प्रदेश के किस संग्रहालय में सुरक्षित है? लखनऊ संग्रहालय में। Option A. उत्तर प्रदेश में तंबाकू की खेती किस जिले में की जाती है? गाजियाबाद भी है, मेरठ भी है, मैनपुरी भी है। ऑप्शन डी इन सभी में। उत्तर प्रदेश राज्य में समेकित बंजर भूमि विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया? वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानबे में। निम्नलिखित में से त्योहारों के उस समूह को चुनिए जिन्हें पूर्णिमा को मनाया जाता है। तो पूर्णिमा को होली भी मनाई जाती है, रक्षाबंधन भी, गुरु नानक का जन्म दिवस भी। Option B. दिवाली वगैरह आप जानते हैं ये पूर्णमासी अमावस्या को ही होता है, ठीक है। और महाशिवरात्रि भी अंधेरी रात का ही हो। तो ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार नियमावली कब लागू की गई? वर्ष 2009 में। सावित्रीबाई फुले बालिका शिक्षा मद योजना का लाभ किसे मिलता है? तो ग्यारहवीं और बारहवीं में पढ़ रही बालिकाओं को। माना, पाखांजूर और मैनपाट का संबंध किससे है? तो यह एक शरणार्थी स्थल है। Option B. और ये सभी के सभी आपके आपके कहाँ हैं? ये सभी के सभी छत्तीसगढ़ में। आगरा घराने का संस्थापक किसे माना जाता है? सुजान खां को। Option A. और जैसे कि जानते हैं जो आगरा घराना है विशेषकर वो ध्रुपद शैली से रिलेटेड है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में स्थापित छत्तीसगढ़ राज्य की प्रमुख औद्योगिक नगरी कहाँ स्थित है? Option C Bhilai. तो इसी के साथ आपने practice set number 11 complete कर लिया। Now practice set number 12। एक गट्ठा बराबर कितना इंच होता है?
ऑप्शन ए निन्यानबे इंच। शीर्ष केसर उत्पादक राज्य कौन सा है? Option B Jammu Kashmir. गुप्त काल में सुदूर पश्चिम में प्रसिद्ध व्यापारिक केंद्र कौन सा था? Option D Paithan. राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ अवस्थित है? Option D Jhansi. विजन 2035 प्रपत्र तैयार किया गया है। ऑप्शन सी नीति आयोग के द्वारा। यह जो विजन 2035 है आपका, यह जन जन स्वास्थ्य निगरानी से संबंधित है। उत्तर प्रदेश में प्रमुख रूप से आम की किस किस्म का उत्पादन होता है? ऑप्शन ए दशहरी और चौसा। कैनोला मानव उपयोग के लिए उगाई गई विशिष्ट प्रकार की तिलहन सरसों की किस्मों को निर्दिष्ट करता है। इन किस्मों की प्रमुख विशेषता क्या है? इसकी प्रमुख विशेषता है कि इनके तेल में इरुसिक अम्ल की बहुत अल्प मात्रा होती है। Option D. नारियल उत्पादक शीर्ष राष्ट्र कौन सा है? ऑप्शन बी अपना प्यारा भारत। गन्ने के रस में समग्र ठोस पदार्थ के प्रतिशत को क्या कहते हैं? ऑप्शन बी ब्रिक्स कहते हैं। संसाधन संरक्षण की दिशा में नर्मदा बचाओ अभियान किससे, किसने शुरू किया था? नर्मदा बचाओ अभियान मेधा पाटकर। ऑप्शन बी। पूछा जाता है ईयर की नर्मदा बचाओ अभियान की शुरुआत कब हुई है? तो वह वर्ष 1986 ईस्वी में। राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली महिला, पहली जो अध्यक्ष रही कौन है? ठीक है, राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष तो महिला ही होंगी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या होगा? Shrimati Jayanti Patnaik. Option B. Gomti नदी के तट पर स्थित है लखनऊ। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश राज्य के किस नगर को खुशबुओं का शहर कहा जाता है? इत्र। आपको समझ आ गया होगा, आपका सही जवाब है कन्नौज। उत्तर प्रदेश में औसत जोत का आकार कितना है?
तो पॉइंट फाइव हेक्टेयर से अधिक किंतु एक हेक्टेयर से कम है। चित्रकारी की मथुरा शैली को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? मथुरा। चित्रकारी की मथुरा, यह है ब्रज शैली, ऑप्शन ए। उत्तर प्रदेश राज्य ललित अकादमी कहाँ स्थित है? लखनऊ में, ऑप्शन सी। उत्तर प्रदेश में स्थापत्य कला के प्राचीनतम नमूने कहाँ मिलते हैं? किस काल में? मौर्य काल में मिलते हैं। खरीफ की फसल कब बोई जाती है? मई जुलाई में। उत्तर प्रदेश में किसान सेवा रथ कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? वर्ष 2010-11। उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? आंवला आपसे कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो आंवला आपका जो होता है वह प्रतापगढ़ है। अब देखिए आपसे संतरा भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो संतरे के लिए आपका सहारनपुर हो जाता है। असम का प्राचीनतम नाम क्या है? तो असम का प्राचीन नाम है कामरूप। खजुराहो के मंदिरों को किसने निर्मित कराया? Chandel, option D. उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? इलाहाबाद विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी। अधिसंख्यक कुषाण मूर्तियां कहां से प्राप्त हुई हैं? मथुरा से, ऑप्शन सी है। निम्न में से किसको संगीत शास्त्र का पितामह कहा जाता है? ठाकुर जयदेव सिंह को, ऑप्शन ए। तो इसी के साथ आपका practice set number twelve complete होता है। बढ़ते हैं अगले Practice set नंबर थर्टीन की ओर। पहला प्रश्न है, मीट्रिक जरीब में कड़ियों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए हंड्रेड। निम्नलिखित में से कौन सा कथन स्वजल धारा योजना के लिए सत्य है? ऑप्शन डी, यह केंद्र सरकार एवं स्थानीय समुदाय की स्वामित्व में है। सरसों उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए दूसरा स्थान है। उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला दक्षिण के पठारी भाग के अंतर्गत नहीं आता है?
Option B, Agra. Sharda अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी? लड़कियों की उम्र चौदह वर्ष और लड़कों की उम्र अठारह वर्ष न्यूनतम निर्धारित की गई थी। उत्तर प्रदेश के पर्वतीय भाग में निम्नलिखित में से किस प्रकार के फलों का उत्पादन होता है? ऑप्शन बी, शीतोष्ण जलवायु वाले। निम्नलिखित में से कौन सी एक क्रिया पर्यावरण के लिए अनुकूल है? वह है जैव कृषि, ऑप्शन ए। मृदा की घटती हुई उर्वरता एवं उत्पादकता को बचाने के लिए किस कृषि पद्धति का प्रयोग आवश्यक हो गया है? Option D, permaculture. Uttar Pradesh की पूर्वी सीमा निम्नलिखित में से किससे मिलती है? पूर्वी सीमा, ऑप्शन ए, बिहार। गड़सौर का, माफ कीजिएगा, गणगौर, तो गणगौर का त्योहार मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? तो यह गणगौर का त्योहार जो है चैत्र शुक्ल तीज को, ऑप्शन ए। और ये आपका जो है त्योहार जो है ये किससे संबंधित है? तो ये राजस्थान से संबंधित है। गणगौर की सवारी राज जयपुर और बीकानेर में जो है वो धूमधाम से निकलती है होलिका दहन के बाद, ठीक है। और होलिका दहन के बाद जो है वो गणगौर का जो त्योहार है वो प्रारंभ हो जाता है। उत्तर प्रदेश गोवध निवारण अधिनियम कब लागू किया गया? वर्ष 1955 ईस्वी में, ऑप्शन बी। अथर्ववेद का सर्वप्रथम उल्लेख किसमें मिलता है? अथर्ववेद का काशी, ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश राज्य का वह नगर जिसे सुहाग नगरी उपनाम से भी जाना जाता है। सुहाग, सुहाग का मतलब समझ रहे हो, चूड़ियां उड़ियां जब पहने रहते हैं लोग, है ना, तो चूड़ियों के लिए जो प्रसिद्ध है आप जानते हैं कांच की चूड़ियों के लिए, वो है आपका फिरोजाबाद, ऑप्शन ए। गोविंद वल्लभ पंत सागर झील कहाँ पर स्थित है?
सोनभद्र। कंदरा चित्र उत्तर प्रदेश के किस जिले से प्राप्त हुए हैं? मिर्जापुर में। भारतेंदु नाट्य अकादमी कहाँ स्थित है? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में चित्रकला के विकास में ग्राफिक विधा की शुरुआत किसने की? ललित मोहन सेन ने। उत्तर प्रदेश राज्य में चावल की कृषि कितने प्रतिशत भाग में की जाती है? अठारह प्रतिशत। कृषक वृद्धावस्था पेंशन योजना कब शुरू की गई थी? वर्ष 2003 में। उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल कौन सी है? वाणिज्यिक फसल बोल लो यानी कॉमर्शियल क्रॉप कह लो, या आप नकदी फसल कैश क्रॉप, तो वह है आपका गन्ना, ऑप्शन सी। अशोक स्तंभ पर हरिसेन द्वारा रचित समुद्रगुप्त का प्रशस्ति लेख जो प्राप्त हुआ है वह कहाँ? ऑप्शन बी प्रयाग में। बाबर ने किस युद्ध में राणा सांगा को हराया था? वह युद्ध हुआ था खानवा का युद्ध में। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में किस प्लान के तहत कछुआ पुनर्वास योजना प्रारंभ की गई थी? Option D Ganga action plan. अगला प्रश्न नंबर 24 है, उत्तर प्रदेश में विश्व बैंक की सहायता से किस योजना का प्रारंभ वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी में किया गया था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा वह थी वानिकी योजना, ऑप्शन सी। अंतिम प्रश्न है, तो अंतिम प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए हैं? तो 59.3 प्रतिशत, ऑप्शन ए। और दोस्तों इसी के साथ आपका practice set number 13 complete हो जाता है। Now practice set number 40। पहला प्रश्न है कि देश का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? Option A Uttar Pradesh. सामूहिक कृषि का प्रचलन सर्वप्रथम किस देश में शुरू किया गया था? ऑप्शन सी पूर्वी सोवियत संघ। उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था?
तो संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था, यूनाइटेड प्रोविंस। उत्तर प्रदेश के दक्षिण में स्थित पठारी भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन डी बुंदेलखंड पठार। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? ऑप्शन डी चौथा स्थान है। एक एकड़ किसके बराबर होता है? एक एकड़ बराबर फोर एट फोर जीरो अड़तालीस सौ चालीस वर्ग गज होता है। राजस्व प्रशासन का निम्नतम पद कौन सा है? ऑप्शन ई पटवारी। तिलहन प्रौद्योगिकी मिशन को प्रारंभ कब किया गया था? ऑप्शन बी वर्ष 1986 में। महोबा किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन बी पान की खेती के लिए। एकड़ मापन की एक इकाई है, किसके मापन हेतु प्रयुक्त किया जाता है? ऑप्शन ए क्षेत्रफल। चकबंदी के माध्यम से किया जाता है। तो चकबंदी के माध्यम से बिखरे भूमि को जो क्षेत्र है उनका क्या है, एकत्रण किया जाता है। हस्तिनापुर का मुख्य टीला कौन सा है? ऑप्शन डी विदुर का टीला। चंद्रशेखर आजाद पार्क उत्तर प्रदेश राज्य के किस जिले में स्थित है? Option D Prayagraj. Project tiger की शुरुआत किस वर्ष हुई है? ऑप्शन सी वर्ष 1973 में। मिर्जापुर से प्राप्त चित्र किस प्रकार के हैं? ऑप्शन ई रेखा चित्र। नवंबर उन्नीस ईस्वी में उत्तर प्रदेश नाट्य संगीत अकादमी की स्थापना कहाँ की गई थी? ऑप्शन डी लखनऊ में। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब प्रारंभ हुआ था? वर्ष 2005 ईस्वी में। चाय की खेती उत्तर प्रदेश राज्य के किन क्षेत्रों में की जाती है? ऑप्शन सी तराई क्षेत्र में। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ई लखीमपुर खीरी। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है?
Option D, Mathura. उत्तर प्रदेश में प्राथमिक विद्यालयों में पोषाहार योजना का प्रारंभ कब किया गया? वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? पहला है कि डॉक्टर बी राव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ में है, बिल्कुल सही है। लोहिया राष्ट्रीय विश्वविद्यालय राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय अयोध्या, तो यह अयोध्या में तो नहीं है। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ, बिल्कुल सही। डॉक्टर अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा, तो यह भी सही है। तो इसमें जो गलत ऑप्शन है सुमेलित नहीं है वो है ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि अयोध्या में नहीं है, कहाँ पर है? यह लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश के किस जिले का इत्र प्रसिद्ध है? Option E Kannauj. Garhmukteshwar मेला कहाँ आयोजित होता है? ऑप्शन ई हापुड़ में। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितनी प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है? ऑप्शन बी सतहत्तर दशमलव सात जीरो प्रतिशत। और इसी के साथ आपका practice set number 14 complete होता है। बढ़ते हैं अगले Practice set नंबर 15 की ओर। Practice set नंबर 15, भारत अपनी दलहन खपत का लगभग कितना प्रतिशत भाग उत्पादित कर लेता है? ऑप्शन बी पचपन प्रतिशत। धूसर क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? ऑप्शन सी उर्वरक उत्पादन। दुग्ध उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए प्रथम स्थान। उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किन अक्षांशों व देशांतरों के मध्य स्थित है? ऑप्शन ई तेईस डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री अट्ठाईस मिनट उत्तरी अक्षांश तथा सतहत्तर डिग्री तीन मिनट पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री उनतालीस मिनट पूर्वी देशांतर तक। देश में चावल उत्पादक राज्यों में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? ऑप्शन सी द्वितीय स्थान है। जैसा कि आप जानते हैं पश्चिम बंगाल नंबर वन है। चाय का जन्म स्थान कहाँ है?
Option C China. किस कंपोस्ट में फास्फोरस की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? Option B vermi compost. Agrosilviculture का तात्पर्य क्या है? ऑप्शन बी फसलें प्लस ईंधन के वृक्ष। निम्नांकित में से किस फसल का उत्तर प्रदेश भारत में सर्वप्रमुख उत्पादक है? ऑप्शन डी गेहूं। अगला प्रश्न है कि अकबर के नवरत्नों में से एक टोडरमल उत्तर प्रदेश के किस स्थान से थे? Option C Sitapur. प्रदेश में वायु मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? वायु मृदा से। ऑप्शन ए पश्चिमी क्षेत्र। भगवान राम का जन्म स्थल उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option A Ayodhya. निम्न में से किस मुगल बादशाह ने प्रयाग की पुनः स्थापना कर उसे इलाहाबाद नाम दिया तथा एक किले का निर्माण भी करवाया? Option B Akbar. Ram Manohar Lohia समग्र विकास योजना कब शुरू की गई थी? ऑप्शन सी वर्ष 2012 ईस्वी में। प्यासा ऊंट निम्न में से किस चित्रकार की कृति है? Option A Vishwanath Mehta. Benti Tal पक्षी विहार, बेंती ताल पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? Option A Pratapgarh. Uttar Pradesh Sangeet Natak Akademi की स्थापना कहाँ की गई थी? ऑप्शन बी लखनऊ में। उत्तर प्रदेश के किस जिले में चाय की खेती की जाती है? तो देवरिया भी है, सिद्धार्थ नगर है, पीलीभीत है, इन सभी में। उत्तर प्रदेश राज्य में किसान बही योजना कब लागू है? वर्ष उन्नीस सौ बानबे ईस्वी से। प्रदेश के किस शहर में फूलों से इत्र बनाने का कार्य किया जाता है? Option C Kannauj.
उत्तर प्रदेश राज्य में कस्तूरबा गांधी बालिका विश्वविद्यालय बालिका विद्यालय योजना कब से आरंभ हुई है? तो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना वर्ष 2004 से स्टार्ट हुई है। उत्तर प्रदेश में भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना कब की गई? वर्ष 1955 ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में वर्तमान में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो केवल केवल एक ही राष्ट्रीय उद्यान है, जैसे कि आप जानते हैं, दुधवा नेशनल पार्क लखीमपुर खीरी वाला। किराना घराने का संस्थापक निम्न में से किसको माना जाता है? ऑप्शन बी उस्ताद अब्दुल करीम खां को। एक हाथ में रुमाल तथा दूसरे में दर्पण लेकर किए जाने वाले नृत्य को क्या कहते हैं? कहा जाता है छपेली नृत्य, ऑप्शन बी। और इसी के साथ आपका प्रैक्टिस सेट नंबर पंद्रह कंप्लीट होता है। Now practice set number sixteen. पहला प्रश्न है, किस राज्य की कृषि नीति में कृषि को उद्योग का दर्जा प्रदान किया गया है? Option A Maharashtra. विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए सोलह अक्टूबर को। प्रदेश में कृषि नीति को व्यवहारिक रूप प्रदान करने हेतु प्रयोगशाला से खेतों तक कार्यक्रम किस कृषि संस्थान की देन है? पंतनगर विश्वविद्यालय। भारत को कितने भौतिक विभागों में बांटा गया है? ऑप्शन डी पांच। सर्वाधिक रबर उत्पादक राष्ट्र कौन सा है? Option B Thailand. ताजे जल के मछली उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन बी दूसरा। भारत में रजत क्रांति किससे संबंधित है? अंडा और चिकन का उत्पादन। भारत में जमींदारी भूव्यवस्था किसके काल में लागू की गई थी? Option C Lord Cornwallis. मृदा के बिना जनमाध्यम में पौधों की वृद्धि एवं विकास की पद्धति क्या कहलाती है?
Option B hydroponics. कृषि क्षेत्र को विद्युत आपूर्ति हेतु डॉक्टर अंबेडकर ऊर्जा कृषि सुधार योजना कब प्रारंभ की गई थी? वर्ष 2010 ईस्वी में। वर्ष 2003-4 जनश्री बीमा योजना निम्न में से किसके लिए आरंभ की गई थी? ऑप्शन बी बुनकरों के लिए। उत्तर प्रदेश में सुप्रसिद्ध विश्वनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? Option A Varanasi. Anand Bhawan Uttar Pradesh राज्य के किस जिले में स्थित है? Option A Prayagraj. उत्तर प्रदेश राज्य की बारहवीं पंचवर्षीय योजना में कृषि विकास दर कितनी रखी गई है? पाँच प्रतिशत। उत्तर प्रदेश में स्थापत्य कला के सबसे प्राचीन अवशेष कौन से हैं? तो सबसे जो प्राचीन अवशेष है वह है मौर्यकालीन। पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? ऑप्शन बी खरबूजा। मध्यकाल में उत्तर प्रदेश की प्रमुख चित्रकला शैली कौन सी थी? ऑप्शन डी मुगल शैली। गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए पहला स्थान। उत्तर प्रदेश गोवध निवारण अधिनियम कब से लागू है? वर्ष 1955 ईस्वी से। उत्तर प्रदेश में प्रमुख रूप से आम की किस्म आम की किस किस्म का उत्पादन होता है? तो दशहरी और चौसा ऑप्शन ए। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना के अंतर्गत गरीब परिवार की लड़कियों के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं? ऑप्शन ए पच्चीस प्रतिशत। मैथिली शरण गुप्त विश्वविद्यालय बुंदेलखंड विश्वविद्यालय ये कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ई झांसी में। उत्तर प्रदेश में सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट किस नगर में स्थित है? ऑप्शन ई आगरा में। किराना घराने को किराना घराने को घराने का दर्जा दिलाने वाले मुख्य गायक कौन हैं?
ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, that is Ustad Abdul Karim Khan plus Abdul Wahid Khan. Bundelkhand की महिलाओं द्वारा श्री कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर मयूर की भांति किए जाने वाले नृत्य को क्या कहते हैं? कहा जाता है राई नृत्य, option B. Now practice set number 17। पहला प्रश्न है कि कृषि सेवा केंद्र नामक योजना किस पंचवर्षीय योजना कार्यकाल में प्रारंभ हुई थी? सही जवाब होगा ऑप्शन डी, चतुर्थ। बीएम व्यास समिति किससे संबंधित है? तो कृषि एवं ग्रामीण साख विस्तार से। उत्तर प्रदेश में भाभर की तंगपट्टी कहाँ पाई जाती है? तराई क्षेत्र में। उत्तर प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है। वह है नीलगिर पहाड़ी, ऑप्शन बी। निम्नलिखित किस्में प्रदेश में उत्पादित किए जाने वाले किस की किस फल की हैं? देसी, नागपुरी, एम्पदर और लड्डू। ये सभी की सभी जो किस्म है वो है संतरा की, ऑप्शन बी। चाय, कॉफी, रबर व तंबाकू के मूल्यों में उतार चढ़ाव को नियंत्रित करने के उद्देश्य से मूल्य स्थिरीकरण कोष की स्थापना का अनुमोदन कब किया गया? 20 फरवरी 2003 को, ऑप्शन ए। क्यूरिंग की क्रिया किस फसल में संपन्न की जाती है? क्यूरिंग की क्रिया ऑप्शन बी, तंबाकू। भारतीय दलहन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन बी, कानपुर में। दलहन का सर्वाधिक उत्पादक तथा उपभोक्ता राष्ट्र कौन सा है? अपना प्यारा भारत। गरीबी रेखा के नीचे के व्यक्तियों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए निम्न में से कौन सी योजना आरंभ की गई थी? ऑप्शन सी, महामाया गरीबी आर्थिक मदद योजना। वर्ष 2004 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के किस मुख्यमंत्री के काल में गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क उपचार उपलब्ध कराने हेतु कौन सी योजना प्रारंभ की गई थी?
ऑप्शन ए वंदे मातरम योजना। प्रसिद्ध संत शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ स्थित है? फतेहपुर सीकरी में। ज्ञान प्राप्ति के बाद महात्मा बुद्ध ने सर्वप्रथम कहाँ उपदेश दिए थे? ऑप्शन सी सारनाथ में। उत्तर प्रदेश राज्य में प्रथम कृषि गणना कब हुई थी? वर्ष 1970-71 में। मौर्यकालीन प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है और कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर है? आपका सही जवाब होगा इनमें से कोई नहीं। जैसा कि जानते हैं कि मौर्यकालीन में माँ भगवती की पूजा हुआ करती थी, माँ भगवती, है ना। तो कला की दृष्टि से हड़प्पा सभ्यता और मौर्य काल के बीच लगभग 1500 वर्ष का अंतराल रहा। मौर्य काल के सर्व सर्वोत्कृष्ट जो सर्वोत्कृष्ट थे नमूने अशोक के एकाश्मक स्तंभ। कौन सा स्तंभ रहा? एकाश्मक। तो एकाश्मक स्तंभ जो कि उसने धम्म प्रचार के लिए देश के विभिन्न भागों में स्थापित किए थे, ठीक है, तो ये कारण रहा। आपका यहाँ पर सही जवाब क्या होना चाहिए था कि माँ भगवती अगर मंदिर होता तो आपका सही हो जाता। उत्तर प्रदेश में राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी कन्नौज। ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का संबंध किससे है? इनका संबंध बनारस घराने से है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल कौन सी है? नकदी फसल है या कॉमर्शियल क्रॉप या कैश क्रॉप जो भी पूछा जाए, गन्ना ही लगाना। ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत वर्ष 1970 ईस्वी में। पूसा बोल्ड किस्म है। पूसा बोल्ड जो किस्म है यह एक तरह से सरसों की किस्म है। कल्प शिक्षा योजना किससे संबंधित है? तो प्राथमिक शिक्षा से। गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? यह ग्रेटर नोएडा में है, ऑप्शन डी। उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? सहारनपुर में, ऑप्शन ए।
नाबार्ड जो एक ग्रामीण विकास के लिए ऋण देता है वह एक है, बैंक है, खंड है, बोर्ड है, विभाग है, क्या है? आपका सही जवाब होगा बैंक है। ब्रज क्षेत्र में मयूर पंख के वस्त्र धारण करके किए जाने वाले नृत्य को क्या कहते हैं? कहा जाता है मयूर नृत्य, ऑप्शन ए। और इसी के साथ आपका प्रैक्टिस सेट नंबर सत्रह कंप्लीट हो जाता है। Now practice set number eighteen. पहला प्रश्न है कि भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की व्यवस्था की शुरुआत कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। समोच्च कृषि किन क्षेत्रों में अपनाई जाती है? ऑप्शन डी, अपरदन प्रभावित पहाड़ी क्षेत्र में। निर्धनता के विस्तार का अनुमान भारत में कौन सी संस्था लगाती है? ऑप्शन डी, ए और सी दोनों, दैट is राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन प्लस नीति आयोग। उत्तर प्रदेश का पूर्व पश्चिम का विस्तार कितना है? 650 किलोमीटर। उस क्रांति को कौन सी संज्ञा प्रदान की गई है जिसके अंतर्गत कृषि क्षेत्र के सभी अवयवों की समन्वित विकास की अवधारणा समाहित है? खाद्यान्न श्रृंखला उत्पादन, ऑप्शन ए। बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए सर्वाधिक उपयुक्त फसल चक्र कौन सा है? वह है ज्वार अरहर, ऑप्शन ए। केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? कोच्चि, केरल में। एक फसल के कटने से पूर्व ही दूसरी फसल की बुआई क्या कहलाती है? अतिव्यापी सस्यन, ऑप्शन सी। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा महामाया गरीब आर्थिक मदद योजना कब प्रारंभ की गई थी? वर्ष 2010 ईस्वी में। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश कृषक वृद्धावस्था पेंशन योजना में कितनी राशि प्रति माह दी जाती है? पाँच सौ रुपये पर मंथ। ग्रामीण समाज की अस्थायित्व का कारण निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन ए, संयुक्त परिवार। शेरशाह सूरी की मृत्यु कहाँ हुई थी?
ऑप्शन ए कालिंजर में। पंडों की नगरी कहा जाता है? पंडों की नगरी मथुरा को कहा जाता है। उत्तर प्रदेश में कौन सी शैली का विकास हुआ है? तो गांधार शैली और साथ ही साथ मथुरा शैली। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब है। उत्तर प्रदेश में भारत खंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय किस नगर में स्थित है? लखनऊ में। धुरिया लोक नृत्य कहाँ का है? तो किस रीजन का है? यहाँ पर आपका सही जवाब है यह बुंदेलखंड का। मूंगफली की खेती हेतु उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? वह मिट्टी है दोमट। भारत में बेरोजगारी की समस्या मूलतः है संरचनात्मक। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में तीव्रता से हो रही परिवर्तनों का सबसे प्रमुख कारण क्या है? सरकार द्वारा नियोजित योजनाएं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत राज्य सरकार की भागीदारी कितनी है? पैंतीस प्रतिशत भागीदारी है। उत्तर प्रदेश विकलांग उद्धार डॉक्टर शकुंतला मिश्रा विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 2008 में। Option A. उत्तर प्रदेश में अनौपचारिक शिक्षा योजना की शुरुआत कब की गई? वर्ष 1975 ईस्वी में। आशा योजना का संबंध किससे है? ऑप्शन ए सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं से। कलाबाजी नृत्य किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? तो कलाबाजी यह अवध का है। Option C. Karma नृत्य किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? यहाँ पर आप जो है, यहाँ पर आप इसमें ऑप्शन दिया नहीं, विशेषकर मिर्जापुर दिए हैं, लेकिन आप यहाँ पर इसको आप सोनभद्र कर लीजिए, है ना। सोनभद्र में आदिवासियों का है ये विशेषकर लोक नृत्य है, तो यहाँ पर आप सोनभद्र कीजिए दोस्त, है ना। अब ये छाप दी है तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर सोनभद्र होना चाहिए। कजरी वगजरी जो है मिर्जापुर की विशेषकर होती है, ठीक है। तो कर्मा जो नृत्य है यह सोनभद्र आप लगाइएगा। और इसी के साथ आपका practice set number 18 complete हो जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रैक्टिस सेट नंबर की ओर। प्रैक्टिस सेट नंबर 19। पहला प्रश्न है कि किस व्यवस्था में भूमि पर ग्राम समुदाय का संयुक्त स्वामित्व होता था?
ऑप्शन बी महालवाड़ी व्यवस्था। लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, ये आप कह सकते हैं पीडीएस जो सिस्टम है आपका, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। इसमें गरीबी रेखा के नीचे आने वाले परिवारों की निर्धारण का जो मानक है वह क्या है? तो इसका जो मानक है, जिनकी वार्षिक आय पंद्रह हजार से कम है। भारत में स्थित किस शहर को विश्व का सबसे पुराना शहर माना जाता है? तो वो है वाराणसी। उत्तर प्रदेश का उत्तर से दक्षिण तक कितना विस्तार है? उत्तर से दक्षिण तक 240 किलोमीटर। संसार में किस फसल का उत्पादन तथा क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो फिर विश्व में आपका होगा धान का। इंडियन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना कब हुई थी? वर्ष 1955 ईस्वी में। नेशनल नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? ऑप्शन सी कानपुर में। केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो यह कटक उड़ीसा में है। नेक्स्ट है N A F E D, that is national agricultural, F से हो जाएगा आपका national agricultural cooperative marketing federation of India. ठीक है, तो national agricultural cooperative marketing federation of India, तो नाफेड जो है किससे संबंधित है? तो एग्रीकल्चर आ ही रहा है, लेकिन कृषि उत्पादों से है या कृषि यंत्रों से या पशुपालन से? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा कृषि उत्पादों के विपणन से। वर्ष 2009 में आरंभ की गई आम आदमी बीमा योजना निम्न में से किससे संबंधित है? तो ग्रामीण भूमिहीनों के बीमों से। वर्ष 2003 में उत्तर प्रदेश कृषक वृद्धावस्था पेंशन योजना लागू करने वाले मुख्यमंत्री कौन हैं? तो ये ऑप्शन ए श्री मुलायम सिंह यादव। किस नगर को सिराज हिंद कहा जाता है? ऑप्शन डी जौनपुर को। सूफी निजामुद्दीन औलिया कौन थे, कहाँ के थे? यह थे बदायूं के।
निम्न में से कौन सा दर्शनीय स्थल अयोध्या में स्थित है? तो अयोध्या में सरयू घाट भी है, तुलसी चौरा भी है, मणि पर्वत भी है, यह सभी की सभी। Option D. उत्तर प्रदेश में सरकी शैली का विकास किस वंश के शासनकाल में हुआ? ऑप्शन ए सरकी। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में किस जनपद में सर्वाधिक मेले लगते हैं? यहां पर आपका सही जवाब है ऑप्शन डी मथुरा में। कार्तिक एक लोक नृत्य है। ऑप्शन ए बुंदेलखंड का। राज्य में कृषि जोतों का औसत आकार कितना है? औसत आकार पॉइंट एट थ्री हेक्टेयर है। राज्य सरकार द्वारा किस वर्ष में पशुपालन विभाग की स्थापना की गई थी? ऑप्शन बी वर्ष 1944 ईस्वी में। सिराजी और बसरा किसकी उत्तम प्रजातियां हैं? यह प्रजातियां हैं कबूतर की। Option A. Operation blood operation black board, तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का संबंध किससे है? केंद्र सरकार की ये एक योजना है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, जिसका उद्देश्य जो प्राथमिक विद्यालय होते हैं उनमें न्यूनतम शिक्षण सामग्री जो है उपलब्ध कराना, और यह एक केंद्र सरकार की योजना है। अगला प्रश्न है 22 नंबर की राष्ट्रीय एकता समिति का गठन किस वर्ष हुआ था? सही जवाब होगा वर्ष 1967 ईस्वी में। केंद्रीय परियोजना चमन का संबंध किससे है? इसका संबंध है कृषि से। रेड राट रोग किस पौधे में लगता है? गन्ने में। Option B. अंतिम प्रश्न है 19 नंबर सेट का कि झूला नृत्य ब्रज क्षेत्र में किस माह में किया जाने वाला लोक नृत्य है? आपका सही जवाब होगा श्रावण, ऑप्शन ए। और इसी के साथ आपका प्रैक्टिस सेट नंबर 19 कंप्लीट हो जाता है।
नौ प्रैक्टिस सेट नंबर ट्वेंटी। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? प्रीवियस सेट में आपने देखा सबसे कम जो वर्षा रही तो यहाँ पर सबसे अधिक की बात की जा रही है, जो कि आपका सही जवाब है ऑप्शन बी गोरखपुर। केंद्र सरकार द्वारा कृषि मजदूर सामाजिक सुरक्षा योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन सी एक जुलाई 2001 को। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान स्थापित है कहाँ? ऑप्शन सी अबिका नगर में। कांच उद्योग के लिए उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर विख्यात है? ऑप्शन सी फिरोजाबाद। व्यापक फसल बीमा योजना के स्थान पर राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना लागू कब की गई? वर्ष 2000 में। रैंचिंग पद्धति किस देश में बहुतायत रूप में पाई जाती है? ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया में। उत्तर प्रदेश को भारत के कितने राज्यों की सीमाएं स्पर्श करती हैं? ऑप्शन सी 8 राज्यों। यहां पर आपको सम्मिलित करना है। कुछ फसल दे रखे हैं और उनको क्या संज्ञा दी जाती है यहां पर आपको बताना है। जैसे कि पहला है आपका ए ऑप्शन में देख रहे हैं कि ए दिया है यह पीला सोना है, तो पीला सोना जो कहा जाता है वह सरसों को। झूठा सोना, कौन सा सोना है? झूठा। तो झूठा सोना जो कहा जाता है वह कहा जाता है पायरा पायराइट्स को, ठीक है। फलों का राजा सिंपल सी आम को कहा जाता है। फलों की रानी किसको कहा जाता है? वो है लीची। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। उत्तर प्रदेश राज्य खेल विभाग का गठन कब किया गया? वर्ष 1974 ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ स्थापित है? Option C Narora. Samajwadi pension योजना कब प्रारंभ हुई? ऑप्शन ए वर्ष 2014 में। उत्तर प्रदेश का वह स्थान जिसे धर्म ग्रंथों में तीर्थराज की संज्ञा दी गई है।
Option B, Prayagraj. अठारह हजार ऋषियों की तपोभूमि किसे कहा जाता है? नैमिषारण्य, जो कि सीतापुर में है। निम्नलिखित में से राज्य का वह नगर कौन सा है जिसे पांच जैन तीर्थंकरों की जन्मस्थली माना जाता है? Option B, Ayodhya. उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई? नवाबगंज पक्षी विहार। स्वामी हरिदास जयंती प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश की किस नगर में मनाई जाती है? ऑप्शन डी, वृंदावन में। चित्रकला की मुगल शैली का आरंभ किसने किया था? ऑप्शन बी, हुमायूं ने। उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषकों का प्रतिशत कितना है? ऑप्शन बी, चौहत्तर प्रतिशत। लूनाश्री किस्म किसकी है? ऑप्शन ए, धान की। देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितना भाग उत्तर प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन डी, बारह प्रतिशत। धरातल पर मापी गई क्षैतिज दूरियां, कोणों एवं ऊंचाइयों को मानचित्र पर प्रदर्शित करने की कला को क्या कहते हैं? ऑप्शन सी, मानचित्रांकन। निम्नलिखित में से कौन सी आ, सही सुमेलित यहाँ पर नहीं है, आपको बताना है। विश्वविद्यालय दे रखे हैं और उनकी लोकेशन दिया है, आपको बताना है। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा, देखिए इंटीग्रल यूनिवर्सिटी जो है वह लखनऊ में है, बिल्कुल सही है। एमिटी यूनिवर्सिटी अगर देखेंगे तो ये कानपुर में तो कतई नहीं है, ठीक है, जो कि इसकी स्थापना ये जानते हैं प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा विद्यालय विश्वविद्यालय है और इसकी स्थापना 2003 में हुई थी। तो ये तो कानपुर में कतई नहीं है, है ना, लखनऊ में है, नोएडा में मिल जाएगा, जयपुर में होगा, लेकिन लखनऊ कानपुर में तो कतई नहीं। तो इसलिए ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है। जबकि सुभारती विश्वविद्यालय मेरठ बिल्कुल सही है, I F T M विश्वविद्यालय मुरादाबाद, बाकी सब सही है। अगला प्रश्न है कि सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत किस वर्ष की गई? वर्ष 2001 में, ऑप्शन डी। उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? ऑप्शन डी, प्रतापगढ़ में। बुंदेलखंड के अहीरों द्वारा प्रज्वलित दीपों से भरी बारात, भरी परात अथवा थाली को सिर पर रखकर किया जाने वाला जो नृत्य है वह जो है क्या कहलाता है?
दीपों से भरी आपका सही जवाब है दीपावली नृत्य, ऑप्शन ए। इसी के साथ आपका practice set number twenty complete हो जाता है। बढ़ते हैं आगे। Now practice set number twenty one. पहला प्रश्न है कि राजस्व विभाग के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण विभागाध्यक्ष कौन सा है? सही जवाब होगा ऑप्शन सी, राजस्व परिषद। भूमि अध्यापित भूमि अध्याप्ति निदेशालय की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में। उत्तर प्रदेश शासन के राजस्व विभाग में कितने अनुभाग हैं? ऑप्शन डी चौदह। उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग के अंतर्गत जिला गजेटियर विभाग की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? योजनाएं दे रखी हैं, विभाग हैं, परिषद और इनकी स्थापना वर्ष है। पहला दिया है चकबंदी योजना, इसकी जो शुरुआत हुई है वह उन्नीस सौ चौवन में, बिल्कुल सही है। भूमि अध्याप्ति विभाग की स्थापना उन्नीस सौ अस्सी बताई जा रही है, जो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अस्सी नहीं, यहाँ पर उन्नीस सौ सत्तासी होना चाहिए था, इसलिए यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। बाकी जिला गजेटियर जो दे रखा है ये बिल्कुल सही है और उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग यह भी सही है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा। राहत आयुक्त विभाग के अंतर्गत कौन सा कार्य सम्मिलित किया गया है? ऑप्शन सी, दैवी आपदाओं के समय आर्थिक सहायता प्रदान करना। राज्य के भू अभिलेखों के रख रखाव का उत्तरदायित्व किसे सौंपा गया है? ऑप्शन सी, जिला अधिकारी को। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद का न्यायिक मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन बी, लखनऊ में। उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश अधिनियम उन्नीस सौ पचास के अंतर्गत क्या प्रावधान है? अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की भूमिहीन खेतिहर मजदूरों को अन्य जातियों की भूमिहीन खेतिहर मजदूरों पर वरीयता है। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद का प्रशासनिक मुख्यालय कहाँ स्थित है? प्रशासनिक मुख्यालय लखनऊ में। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद की स्थापना कब की गई थी?
वर्ष उन्नीस सौ, माफ कीजिएगा, अठारह सौ इकतीस ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना की शुरुआत कब की गई? वर्ष उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में नगर पालिका के गठन हेतु किसी नगर की जनसंख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? कम से कम एक लाख। उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त संगठन कब बना है? वर्ष 1977 ईस्वी में। काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? वर्ष 1916 ईस्वी। किस विद्वान ने ग्रामीण समुदाय को लघु समुदाय की संज्ञा दी है? Option C Robert Redfield. Bharat में कुल कितने गांव हैं? छह लाख चालीस हजार नौ सौ तीस। कूड़े से हरित ऊर्जा निर्माण में निम्न में से कौन कौन से राज्य अग्रणी हैं? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा महाराष्ट्र और पंजाब। ऐतिहासिक अनुसंधान विधि का संबंध पाया जाता है भूतकाल के शोध से। निम्न में से कौन निदर्शन शोध पद्धति का गुण नहीं है? विशेष ज्ञान की आवश्यकता, ऑप्शन सी। निम्न में से कौन राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का लक्ष्य नहीं है? ऑप्शन डी, डेंगू मृत्यु दर को 2010 तक समाप्त करना। उत्तर प्रदेश गोपालक योजना के अंतर्गत पशुपालकों को कितने रुपए ऋण उपलब्ध कराया जाता है? ऑप्शन डी, रुपीज दस लाख। ग्रामीण सामाजिक विकास के लिए किन क्षेत्रों में विकास आवश्यक है? तो स्वास्थ्य, शिक्षा, पेयजल, ये सभी के सभी। स्वतंत्रता के समय कितना प्रतिशत कृषि की कृषि भूभाग जमींदारी व्यवस्था के अधीन था? सत्तावन प्रतिशत। सर्वप्रथम बड़ौदा में चकबंदी अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? वर्ष 1920 ईस्वी में। और इसी के साथ आपका practice set number 21 complete हो जाता है। Now practice set number 22। पहला प्रश्न है कि चीन सर्वेक्षण में चित्रण पटल को कसा जाता है। ऑप्शन ए त्रिपाद पर। भारत में कितने प्रतिशत कृषि वर्षा पर निर्भर करती है?
ऑप्शन बी तैंतीस प्रतिशत। जरीब मापन की सीधी पद्धति का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन सी प्रत्यक्ष पद्धति। मुरब्बों के आमने सामने के कोणों पर डाली जाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? ऑप्शन सी कर्ण लाइन। राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना की शुरुआत कब की गई थी? वर्ष 2005 ईस्वी में। भूमापन कार्य में आने वाले यंत्रों की कुल संख्या कितनी है? ऑप्शन ए पंद्रह। जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो वर्ष 2011 ईस्वी में। अकबरी चेन को जिसने प्रयोग में लिया था उस व्यक्ति का नाम है? Option C Todarmal. Shahjahani chain की लंबाई कितनी है? 165 फुट है। यूरिया खाद से कौन सा तत्व प्राप्त होता है? नाइट्रोजन। 33 फुट लंबी जो चेन होती है उसका नाम क्या है? Revenue chain. जो चेन अथवा जरीब 100 फुट लंबी होती है उसमें कड़ियां कितनी हैं? Option A hundred. उत्तर प्रदेश के किस जिले में पुरुषों से महिलाओं का अनुपात सर्वाधिक है? Option D Jaunpur. स्टील के तार का बना होता है? ऑप्शन सी सुआ। केसर के लिए पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? वर्तिकाग्र। ऑप्शन सी। उपनगरीय ग्राम वह ग्राम होता है जहां ग्रामीण तथा नगरीय संस्कृति मिलती है। ऑप्शन ए। निम्न में से कौन आधुनिकीकरण की विशेषता नहीं है? तो आधुनिकीकरण की विशेषता जो नहीं है वह है परंपरावाद का बढ़ावा। Option B. रविंद्रनाथ टैगोर ने किस वर्ष ग्राम विकास के रूप में श्री निकेतन योजना प्रारंभ की थी? वर्ष 1920 ईस्वी में। सामाजिक शोध कार्य में तुलनात्मक विधि के तहत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन डी सभी की सभी। अंतर्वस्तु विश्लेषण पद्धति की सर्वप्रथम शुरुआत कब हुई थी?
वर्ष 1926 ईस्वी में। नेशनल हेल्थ प्रोफाइल रिपोर्ट 2019 के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में कितनी आबादी पर एक एलोपैथिक डॉक्टर हैं? छब्बीस हजार। ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय समावेशन के क्षेत्र में निम्न में से कौन कार्य कर रहे हैं? स्वयं सहायता समूह प्लस राज्य सरकार के वित्तीय संगठन प्लस व्यवसाय प्रतिनिधि। ऑप्शन डी सही जवाब है। राष्ट्रीय भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम नाम से नवीन योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? वर्ष 2008 में। जमाबंदी से का तात्पर्य है? ऑप्शन सी भू अधिकारों के प्रलेख। उत्तर प्रदेश में वर्ष 2019 में मेगा फूड पार्क का शिलान्यास कहां पर किया गया? ऑप्शन ए मथुरा में। Now practice set number 23। जहां पर कोई कोना या चेन चलाने की आवश्यकता होती है वहां जो चिन्ह बनाया जाता है उसका नाम क्या होता है? ऑप्शन सी गोदा। उत्तर प्रदेश में सूचना आयोग का गठन कब किया गया? वर्ष 2005 में। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? ऑप्शन डी पलाश। पड़ताल साधक अथवा परीक्षक लाइन का दूसरा नाम क्या है? Option D check line. दो या दो से अधिक ग्रामों की सीमाओं को दर्शाने वाली रेखा का नाम क्या होता है? ऑप्शन ए सीमा रेखा। तनाजा लाइन का संबंध क्या है? ऑप्शन बी विवाद से। नगर सर्वेक्षण में सर्वे होता है। ऑप्शन डी शहर की गलियों का। जल की गहराई तथा विस्तार के लिए जो सर्वेक्षण किया जाता है वह सर्वेक्षण क्या कहलाता है? ऑप्शन सी जल सर्वेक्षण। उत्तर प्रदेश पुलिस महानिदेशालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन सी लखनऊ में। पुराने व जमीन में दबे हुए अवशेषों को ढूंढने के लिए जो सर्वेक्षण किया जाता है उसे क्या कहते हैं?
ऑप्शन ए पुरातात्विक सर्वेक्षण। लेखपाल प्रशिक्षण विद्यालयों की स्थापना को राजस्व विभाग के किस अनुभाग में रखा गया है? अनुभाग नंबर चार है। उपकरण त्रुटि होती है गलत उपकरण से। उत्तर प्रदेश का कौन सा मंडल नवसृजित मंडल है? अलीगढ़, ऑप्शन ए। हरदुआगंज ताप विद्युत गृह कहाँ स्थापित किया गया है? हरदुआगंज, अलीगढ़ में। रैखिक माप में सबसे अधिक परिशुद्धता रहती है। ऑप्शन ए जरीब या फीते से मापने पर। शिवाजी के शासनकाल में ग्राम प्रधान के रूप में कौन कार्य कार्य करता था? तो ग्राम प्रधान के रूप में कौन कार्य करता था? वह होते थे पाटिल, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर चुनाव होंगे? सही जवाब है ऑप्शन बी छह माह। लेकिन मान लो पाँच साल का जैसे कि कार्यकाल अगर होता है और साढ़े चार साल पे अगर किसी कारणवश प्रधान अपना त्याग पत्र या उनकी मृत्यु वगैरह हो जाती है, साढ़े चार साल यानी छः महीने आपके पास बचेंगे, तो अगर छः महीने का टाइम है तभी चुनाव होगा, अगर छः महीने से कम का समय है तो चुनाव नहीं होगा। पश्चिमीकरण के प्रभाव से भारतीय समाज में विवाह की कौन सी प्रवृत्ति कम हुई है? बाल विवाह। अवलोकन पद्धति की प्रमुख समस्याएं, सीमाएं या दोष हैं। तो ये सभी की सभी दोष। विश्वसनीयता का अभाव होता है, सीमित क्षेत्र अध्ययन है, संख्यात्मक पद्धति का प्रयोग कठिन। वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए कौन सी योजना की शुरुआत वर्ष 2014 में की गई? सही जवाब होगा आपका प्रधानमंत्री जनधन योजना। गंगा हरियाली योजना का शुभारंभ उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कब किया गया? जुलाई 2018 ईस्वी में। मूंगफली उत्पादन के लिए कौन सी मृदा सबसे अधिक उपयुक्त होती है? बलुई मिट्टी होती है, ऑप्शन सी। गोटी का प्रयोग आमतौर पर किसकी संवर्धन के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए लीची। भारतीय राष्ट्रीय सहकारिता विपणन संघ नेफेड के कार्य क्या है?
ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। नौवीं पंचवर्षीय योजना जिसका कार्यकाल सत्तानवे से दो हज़ार में रहा, ग्रामीण क्षेत्रों में बीपीएल के लिए निश्चित की गई वार्षिक पारिवारिक जो आय है वह स्तर कितना है? बीस हजार रुपये। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है और इसी के साथ आपका practice set number 23 complete हो जाता है। Now practice set number 24। पहला प्रश्न है, पटवार इलाके का सारा रिकॉर्ड किसके पास रहता है? ऑप्शन सी पटवारी के पास। प्रत्येक गांव की सारी जानकारी का मानचित्र होता है पटवारी के पास। अगला प्रश्न है कि गिरदावर कानूनगो जिस व्यक्ति की अभिलेखों का निरीक्षण करता है वह व्यक्ति कौन है? वह व्यक्ति है पटवारी, ऑप्शन डी। वर्तमान में आयोजित पटवारियों की भर्ती से पहले पटवारियों की भर्ती जो की जाती थी किसके द्वारा? जिला कलेक्टरों के द्वारा। जिले का सर्वोच्च राजस्व अधिकारी कौन होता है? Option A collector. निम्न में से किसका चुनाव प्रत्यक्षतः आम जनता द्वारा किया जाता है? ऑप्शन सी सरपंच। उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा घोषित कब किया गया? वर्ष उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। खसरा नंबर का संबंध किससे है? ऑप्शन ए भूमि से। निम्न अधिकारियों से आज्ञा मिलने पर पटवारी जिस अधिकारी की आज्ञा को सर्वोच्च प्राथमिकता देगा वह अधिकारी कौन है? वह है जिला कलेक्टर। पटवारी के कार्यों का सामान्य निरीक्षण अधिकारी कौन है? गिरदावर कानूनगो। संविधान के जिस अनुच्छेद के अंतर्गत जिला कलेक्टर को अपने कार्यकाल की सुरक्षा प्रदान की गई है वह अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद है 311। अपने उत्तरदायित्व के निर्वाह के लिए जिला कलेक्टर के रूप में होते हैं। पांच। निम्न में से गिरदावर कानूनगो पर नियंत्रण कौन रखता है? तहसीलदार। पटवार हलके में हलके के रिकॉर्ड में तत्काल सुधार करता है। ऑप्शन डी पटवारी। गांव में भू राजस्व वसूली का कार्य जो किया जाता है किसके द्वारा? पटवारी द्वारा। वृक्षारोपण और बंजर भूमि विकास राजस्व परिषद के किस अनुभाग के अंतर्गत आता है?
अनुभाग दो। पटवारी पद का सृजन किसके शासनकाल में प्रारंभ हुआ? ऑप्शन सी शेरशाह। कृषि में निम्न उत्पादन की सामान्य कारण है। उपरोक्त सभी की सभी। अगला प्रश्न है एन पी के। एन से जानते हैं नाइट्रोजन है, है ना, और पी से फास्फोरस है, के से पोटास है। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास के किस अनुपातिक प्रयोग की संस्तुति की गई है? आपका सही जवाब है four is to two is to one. Uttar Pradesh में किस प्रकार की मिलें सबसे अधिक संख्या में है? ऑप्शन डी चीनी। आयुक्त ग्राम विकास का पद किस वर्ष सृजित किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में। बलवंत राय मेहता समिति ने पंचायती राज प्रणाली को किस स्तरीय पर बनाने की सिफारिश की थी? तो Balwant Rai Mehta, B R Mehta, three स्तरीय था, ठीक है, तीन स्तरीय। ग्राम सभा की कार्यपालिका है, तो कार्यपालिका जो है वो ग्राम पंचायत। निम्न में से कौन श्यामा प्रसाद मुखर्जी की रूर्बन मिशन का उद्देश्य है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। एग्री उड़ान योजना का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन ए किसानों को बिजनेस स्किल्स से लैस करना। और इसी के साथ आपका practice set number 24 complete हो जाता है। Now practice set number 25। पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन सी सीतापुर। राष्ट्रीय बीज अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Option B Varanasi. एक थ्रेसर द्वारा दानों का अधिक नुकसान होता है यदि यदि इसकी गति अधिक हो। राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन बी वर्ष 1973 ईस्वी में। ईख की अधसाली किस्म की फसल अवधि क्या है? 18 माह। कच्चे फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? ऑप्शन डी एथीन। निम्नलिखित में से कौन सा वृक्षीय सब्जी है? करी पत्ता।
अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत परियोजना की इकाई लागत कम से कम कितनी होनी चाहिए, है ना? तो कम से यहाँ पर जो पूछा जा रहा है से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है, तो मिनिमम कितनी होनी चाहिए? यहाँ पर आपका सही जवाब है पचास हजार। ग्रामीण खाद्य बैंक योजना पूर्वांचल के छह जिलों में किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? वर्ष 2007 ईस्वी में। भारत निर्माण योजना के घटकों में प्रमुख क्या है? तो बिजली भी इंपॉर्टेंट है, दूरसंचार भी और आवास भी, सभी के सभी, ऑप्शन डी। राष्ट्रीय प्रदर्शन योजना का संबंध ग्रामीण विकास के किस क्षेत्र से रहा है? तो ग्रामीण पेयजल, ऑप्शन सी। कुटीर ज्योति योजना निम्नलिखित से कौन सा कार्यक्रम संबंधित है? तो ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को विद्युत उपलब्ध कराना, ऑप्शन सी। भारत नेट योजना के प्रथम चरण के तहत कितने ग्राम पंचायतों को ब्रॉडबैंड से जोड़ा गया है? ऑप्शन ए एक लाख। खाद्यान्न बैंक योजना जिसकी स्थापना वर्ष 2002 ईस्वी में की गई थी, इसके तहत किस स्तर पर खाद्यान्न बैंक खोलने का प्रावधान किया गया था? पंचायत स्तर पर। राज्य स्वास्थ्य सूचकांक 2019 की रिपोर्ट में स्वास्थ्य के क्षेत्र में भारत का कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? केरल। सामाजिक शोध विधि से विषय क्षेत्रों में कौन सा शामिल नहीं होता है? भूमि वितरण, ऑप्शन सी। अवलोकन को वैज्ञानिक विधि की कौन सी विधि कहा जाता है? ऑप्शन ए शास्त्रीय विधि। वर्ष 1903 ईस्वी में सर डेनियल हैमिल्टन ने सहकारिता के आधार पर आदर्श ग्राम योजना कहाँ शुरू की थी? ऑप्शन ए मद्रास। वर्तमान ग्रामीण समुदाय में किसी व्यक्ति की स्थिति का आकलन किस आधार पर नहीं किया जाता है? ऑप्शन ए जाति। सामाजिक परिवर्तन की आर्थिक कारक किस रूप में सहायक होते हैं? यहाँ पर सभी की सभी आपकी सही जवाब है। अंतर्जातीय प्रेम विवाह, सामाजिक विघटन, option D right answer, option D ये सभी के सभी। कृषक समाज की सामाजिक आर्थिक संरचना के संबंध में कौन सही है?
ऑप्शन डी सभी। निम्न में से कौन से कार्य जमींदार के स्वभाव में निहित पाए जाते हैं? ऑप्शन डी सभी। ग्रामीण भारत के लिए गरीबी रेखा का आधार निर्धारित किया गया है सत्ताईस रुपया प्रतिदिन आय पर। उत्तर प्रदेश विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? ऑप्शन बी 404, जिसमें कि वन जो है आपके जो राज्यपाल की नियुक्त मन के द्वारा जो है वो चयन किया जाता है। आप जानते हैं 104 आर्टिकल के उस संशोधन के तहत इसको हटा दिया गया, तो आप कहेंगे 403। अगला है चिकनकारी के काम के लिए प्रसिद्ध कौन है? तो चिकनकारी के लिए जो प्रसिद्ध है वो है लखनऊ, ऑप्शन ए। और इसी के साथ आपका पूरा का पूरा आप कह सकते हैं कि 50% जो है वो कवर हो गया, यानी प्रैक्टिस सेट नंबर वन से लेकर के 25 तक, है ना। तो 50% कंप्लीट हो गया, 50 तक कंप्लीट करना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
Now practice set number 26। पहला प्रश्न है कि भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन डी लॉर्ड रिपन को। भूमि की पैमाइश का कार्य कौन सा विभाग करता है? ऑप्शन सी राजस्व विभाग। भूदान आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। केंद्र सरकार के पंचायती राज मंत्रालय द्वारा स्वामित्व योजना की घोषणा कब की गई? अप्रैल 2020 में। दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? ऑप्शन सी ऊर्जा आपूर्ति करना। सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास योजना की घोषणा किस वर्ष की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान 2020 को राज्य के कितने जिलों में प्रारंभ किया गया है? ऑप्शन बी इकतीस जिलों में। उत्तर प्रदेश में कृषि को जलवायु के आधार पर कितने प्रदेशों में विभाजित किया गया है? ऑप्शन बी नौ। किस कृषि जलवायु प्रदेश में खरीफ फसलों का उत्पादन किया जाता है?
ऑप्शन डी उत्तर पूर्वी मैदान प्लस पूर्वी मैदानी क्षेत्र। ए और बी दोनों सही हैं। वर्तमान समय में रोजगार करने में कृषि का लगभग कितना प्रतिशत योगदान है? ऑप्शन सी सत्तावन प्रतिशत। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में संस्थागत सुधारों का प्रमुख घटक कौन सा है? ऑप्शन ए भूधारण की व्यवस्था। हरित क्रांति का लाभकारी वरदान किन विशेष फसलों के लिए? ऑप्शन सी गेहूं और चावल। गांव के नक्शे को क्या कहा जाता है? ऑप्शन बी सदरा। उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना का किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। जरीबी लाइन की ओर जाने वाली मेड़ को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए दाखिली मोड़। सीमांत जोत श्रेणी में कितना भूमि क्षेत्र शामिल पाया जाता है? ऑप्शन ए एक हेक्टेयर से कम। भूजोतों की चकबंदी से क्या आशय है? ऑप्शन सी गांव के बिखरे खेतों को एक जगह मिलाना। स्वामित्व योजना के तहत 11 अक्टूबर 2020 को कितने भूमि मालिकों को प्रॉपर्टी कार्ड बांटा गया? ऑप्शन बी एक लाख। वित्तीय समावेशन शब्द का पहली बार प्रयोग भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस वर्ष में किया गया था? वर्ष 2005-6 में। मध्यकालीन भारत में ग्रामीण स्वशासन की प्रणाली that is पंचायती व्यवस्था किन कारणों से कमजोर हो गई? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनर्विलोकन करने के लिए राज्य वित्त आयोग का गठन का प्रावधान है? सही जवाब है आपका ऑप्शन सी 243 आई। निम्न में से कौन सा जिला पंचायत की सदस्यों में शामिल किया जाता है? जिला पंचायत की सदस्यों में शामिल जो किया जाता है ऑप्शन डी सभी की सभी। अगला प्रश्न 23 नंबर है कि निम्न में से कौन सा सामाजिक शोध विधि की समस्या नहीं है? दो ऑप्शन आपकी इधर है और दो ऑप्शन यहाँ पर है। बताइए इन चारों में कौन सा ऑप्शन सही होगा?
यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, सामाजिक विघटन का निराकरण। सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति के प्रमुख दोष कौन से हैं? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। अंतर्वस्तु विश्लेषण का प्रमुख उद्देश्य कौन सा है? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। और इसी के साथ आपका practice set number 26 complete हो जाता है। Now practice set number 27। पहला प्रश्न है कि किस जनजाति का उल्लेख महाभारत में भी मिलता है? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, माहीगीर। सामाजिक शोध विधि का व्यवहारिक उद्देश्य कौन सा है? ऑप्शन डी, सभी। ब्रिटिश काल के दौरान किस वर्ष स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की गई? ऑप्शन डी, वर्ष 1882। निम्न में से कौन सा कथन जनजातीय समाज के संबंध में सही नहीं है? ऑप्शन बी, समाज का आकार बड़ा। भूमि अभिलेखों का नवीकरण किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया था? ऑप्शन बी, सातवीं पंचवर्षीय योजना में। ग्रामीण समुदाय के संदर्भ में कौन सा कथन असंगत है? ऑप्शन डी, विनिर्माण कार्य विकसित अवस्था में होता है। निम्न में से कौन सा कार्य प्रबंधन की प्रक्रिया में शामिल होता है? ऑप्शन डी, सभी। भारत में प्रति व्यक्ति जोतों का आकार कितने हेक्टेयर है? ऑप्शन ए, 1.6। सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत वर्ष 2014 में किसके जन्म दिवस पर की गई थी? ऑप्शन बी, जयप्रकाश नारायण। उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन बी, लखनऊ। निम्न में से कौन रोजगार छतरी योजना का प्रमुख उद्देश्य है?
ऑप्शन सी, अनुसूचित जाति का सर्वांगीण विकास। उत्तर प्रदेश में किस प्रकार की मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है? जलोढ़ मृदा, ऑप्शन बी। निम्न में से कौन सामाजिक शोध विधि का विशेषता नहीं है? ऑप्शन सी, सांख्यिकी विश्लेषण की कमी। बलवंत राय मेहता की सिफारिश पर सर्वप्रथम किस राज्य में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को लागू किया गया? Option B, Andhra Pradesh. ठीक है, यहाँ पर लागू की गई बात की जा रही है और सबसे पहले जो शुरुआत की गई थी नागौर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान से की गई थी। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पर बी आपका सही जवाब है। शुरुआत जो लागू की गई सबसे पहले वह आंध्र प्रदेश में। काश्तकारी व्यवस्था में पट्टेदार किसानों के प्रमुख वर्ग निम्न में से कौन नहीं थे? ऑप्शन बी, सामान्य काश्तकार। निम्न में से किन कारणों से भूदान की सफलता सीमित रही? सीमित रही। आपका सही जवाब होगा जुताई योग्य भूमि का वितरण न होना। ग्रामीण राजनीतिक जीवन में बदलाव के संदर्भ में यह कथन किनका है? जिन ग्रामीण क्षेत्रों में निम्न जातियों के लोगों की संख्या अधिक है, वे प्रमुख जातियों के रूप में संगठित हो गई हैं। Option B, Srinivas. भूकृषि का रिकॉर्ड कौन सा है? ऑप्शन ए, गिरदावरी। अफ्रीकन समाज कैसा समाज है? जनजातीय। सूती वस्त्र उत्पादन क्षेत्र में उत्तर प्रदेश का स्थान भारत में कौन सा है? तीसरा। ग्रामीण विकास के लिए 20 सूत्री कार्यक्रम में निम्न में से कौन से लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के उद्देश्य नहीं है? ऑप्शन बी, जनसांख्यिकीय को बढ़ावा देना। निम्न में से कौन एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम के प्रमुख कार्य हैं? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। सुपोषित मां अभियान योजना के तहत किसे पर्याप्त पोषण उपलब्ध कराना है?
उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सामुदायिक विकास योजना के प्रमुख उद्देश्यों में शामिल था? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। और इसी के साथ आपका practice set number 27 complete हो जाता है। Now practice set number 28। पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सुरक्षित मातृत्व आश्वासन दैट इज सुमन योजना का उद्देश्य है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। कौशल ऋण योजना के अंतर्गत युवाओं को कितनी राशि उपलब्ध कराए जाने का प्रावधान है? ऑप्शन ई पाँच हजार से डेढ़ लाख रुपए। निम्न में से कौन कुसुम योजना के संबंध में सही नहीं है? ऑप्शन सी इस ऊर्जा का किसान केवल घरेलू उपयोग कर सकते हैं, यह गलत है। ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम में अधिकतम कितनी राशि बैंक ऋण उपलब्ध कराने का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन डी रुपीस पच्चीस लाख। जिला अस्पतालों के लिए भारतीय लोक स्वास्थ्य मानकों के अनुसार दस लाख जनसंख्या वाले प्रत्येक जिले में कम से कम कितने बिस्तर होने चाहिए? ऑप्शन बी तीन सौ बेड। रफ्तार योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में किसे बढ़ावा मिलेगा? ऑप्शन डी सभी। व्यावसायिक स्तर पर ग्रामीण क्षेत्रों में कौन सी क्रिया अधिक प्रचलित है? ऑप्शन ए कृषि। समाज में आर्थिक जगत तथा जनसंख्या के क्षेत्र में हो रहे परिवर्तन को किसके अंतर्गत देखा जाता है? ऑप्शन बी उतार चढ़ावदार परिवर्तन। निम्न में से कौन पश्चिमीकरण की सकारात्मक प्रभाव है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। भूमि सुधार से क्या आशय है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। डिजिटल इंडिया भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम की प्रमुख उद्देश्य कौन से हैं? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवारों में रसोई में परंपरागत लकड़ी, गोबर आदि के प्रयोग से खाना बनाया जाता है? ऑप्शन डी 85 प्रतिशत। उस सामाजिक स्थिति को क्या कहते हैं जिसमें व्यक्ति अपनी बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति करने में असमर्थ होता है?
यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए गरीबी। संविधान की किस अनुच्छेद के अंतर्गत ग्राम सभा का प्रावधान है? ऑप्शन ई आर्टिकल 243 ए। वैदिक काल में ग्रामीण प्रशासन का प्रमुख अधिकारी कौन था? ऑप्शन ई ग्रामणी। ग्रामीण विकास मंत्रालय के प्रमुख विभाग कौन से हैं? ऑप्शन सी ए और बी दोनों, दैट इज ग्रामीण विकास विभाग प्लस भूमि संसाधन विभाग। युवा उद्यमिता विकास अभियान दैट इज युवा हब योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो प्रमुख उद्देश्य युवाओं को आत्मनिर्भर बनाना प्लस स्टार्टअप बनाने में सहायता करना और प्लस योग्यता अनुसार नौकरी देना। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन सांख्यिकी विश्लेषण की उपयोगिता एवं महत्व का स्पष्टीकरण है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन प्रश्नों की प्रकृति के आधार पर प्रश्नावली का वर्गीकरण या प्रकार नहीं है? ऑप्शन बी संरचनित प्रश्नावली। देश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? ऑप्शन बी पंत नगर में है। भूमि संरक्षण व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य नहीं है। इसका मुख्य उद्देश्य वृक्षारोपण करना है, लेकिन पशुचारण को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य नहीं है। ऑप्शन बी। देश में स्थापित कृषि उद्योग निगम के मुख्य कार्य क्या हैं? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। वैज्ञानिक पद्धति का सामाजिक शोध कार्य किस पर आधारित नहीं होता है? ऑप्शन ए चिंतन। विकास खंडों का मुख्य कार्यपालन अधिकारी क्या कहलाता है? विकास खंडों का तो जो बीडीओ होता है दैट इज खंड विकास अधिकारी, ऑप्शन बी। और इसी के साथ आपका 28 practice set number complete हो जाता है। Now practice set number 29। पहला प्रश्न है कि हरित क्रांति के पश्चात श्रम विस्थापन हुआ।
ऑप्शन ए, गांव से नगर की ओर। देश का प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ है? ऑप्शन डी, पुदुचेरी में। कौन सांख्यिकी की विशेषता को सही संदर्भित नहीं करती है? ऑप्शन सी, व्यवस्थित एकत्रीकरण की कमी। निम्न में से कौन साक्षात्कार के प्रमुख दोष हैं? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन वैज्ञानिक शोध पद्धति की विशेषता नहीं है? ऑप्शन सी, भावनात्मकता। निम्न में से कौन सामाजिक सर्वेक्षण शोध के उद्देश्य हैं? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। मुख्यमंत्री शिशुता प्रोत्साहन योजना के तहत युवाओं को ट्रेनिंग के दौरान कितने रुपए प्रतिमाह देने का प्रावधान है? ऑप्शन डी, रुपीज पच्चीस सौ। राजा टोडरमल भू लेख प्रशिक्षण एवं सर्वेक्षण संस्थान किस जिले में स्थित है? Option D, Hardoi. ग्राम शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किस साहित्य में मिलता है? ऑप्शन बी, वैदिक साहित्य में। राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना का किस वर्ष दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना के विलय कर दिया गया? ऑप्शन ए, वर्ष 2014 में। विश्व की सबसे बड़ी हेल्थ केयर योजना that is Ayushman Bharat योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ से की थी? ऑप्शन ए, झारखंड से। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान का निम्न में से एक कौन सा उद्देश्य है? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम के अंतर्गत वर्ष 2022 तक देश में हर ग्रामीण व्यक्ति को अनेक घरेलू परिसरों में या उनके घरों से क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर दिशा में 50 मीटर की दूरी से कम पर कितने लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन पेयजल उपलब्ध होना चाहिए?
ऑप्शन डी 70 लीटर। वर्ष 2005 में प्रारंभ राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की स्वास्थ्य सेवा प्रावधानों में क्या शामिल है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सामाजिक परिवर्तन का प्रतिमान नहीं है? ऑप्शन बी समतल परिवर्तन। निम्नलिखित में से कौन सांस्कृतिकरण का भारतीय समाज पर पड़ने वाला प्रभाव नहीं है? ऑप्शन सी उच्च वर्ग का प्रभाव बढ़ना। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की शुरुआत कब की गई? ऑप्शन ए सितंबर 2020 को। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की शुरुआत कब की गई? Option E that is repeated. निम्न में से कौन भूमि सुधार के उद्देश्यों में शामिल है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सा कथन चकबंदी कार्य के संबंध में सही नहीं है? ऑप्शन डी चकबंदी से भूस्वामी एवं कृषक का संतुष्ट होना। उत्तर प्रदेश नई स्टार्टअप नीति 2020 के तहत कहाँ देश का सबसे बड़ा इंक्यूबेशन हब की स्थापना करने का लक्ष्य रखा गया है? Option A Lucknow. कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार की रसोई में मिट्टी के तेल से खाना बनाया जाता है? ऑप्शन ए एक प्रतिशत। चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option B Chandauli. ग्रामीण समाज में संपत्ति के अचल रूप में कौन नहीं पाया जाता है? ऑप्शन ए आभूषण। जिला ग्रामीण विकास अभिकरण कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? वर्ष 1999 ईस्वी में। पंचायती राज संस्थाओं के संबंध में अशोक मेहता समिति का गठन कब किया गया था? वर्ष 1977 ईस्वी में। और इसी के साथ आपका practice set number 29 complete हो जाता है। Now practice set number 30। पहला प्रश्न है कि सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति का प्रमुख गुण नहीं है।
ऑप्शन सी, समस्या का चुनाव। ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाओं की उपलब्धता कार्यक्रम पूरा में कौन से उद्देश्य निहित हैं? ऑप्शन डी, सभी। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत द्वितीयक तथा तृतीयक स्वास्थ्य देखभाल हेतु प्रत्येक परिवार को कितने रुपए तक की चिकित्सा सुविधा प्रदान करने का प्रावधान है? ऑप्शन ए, पाँच लाख रुपए तक। प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना को प्रारंभ में निम्न में से किस राज्य में शुरू किया गया था? ऑप्शन ई, तमिलनाडु में। निम्न में से किस स्थान पर कृषि पार्क की स्थापना नहीं की गई है? Option B, Ghaziabad. Pandit Deendayal Upadhyay Antyodaya Yojana क्रियान्वयन किस मंत्रालय के अंतर्गत किया जाता है? ऑप्शन ए, केंद्रीय आवास एवं शहरी उन्मूलन मंत्रालय। नेक्स्ट है, एस जी एस वाई का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन ई, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। कृषि एवं उद्योगों के मध्य अग्रगामी संबंध का आशय क्या है? ऑप्शन बी, कृषि द्वारा उद्योगों को आगत उपलब्ध कराना। सांख्यिकी का सामाजिक जीवन में काफी महत्व है, इसके बावजूद इसमें निम्न में से कौन सी कमियां पाई जाती हैं? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन साक्षात्कार के उद्देश्यों का भाग नहीं है? ऑप्शन डी, लचीलापन। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में केंद्र व राज्य सरकारों के अंशदान का अनुपात कितना पाया जाता है? Option C, six to sixty जो होता है वो केंद्र सरकार का और चालीस राज्य सरकार का। ऑप्शन सी। प्रदेश सरकार ने कारोबारियों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से उत्तर प्रदेश नई स्टार्टअप नीति 2020 को कब मंजूरी दी? ऑप्शन सी, जुलाई 2020 में। सामाजिक समस्याओं की शोध कार्य में वैज्ञानिक पद्धति के तहत अपनाए जाने वाले प्रमुख चरण में कौन शामिल नहीं पाया जाता है?
ऑप्शन डी सार्वभौमिक सिद्धांत स्थापित करना। राजस्व परिषद के प्रशासनिक एवं न्यायिक कार्यों को किस वर्ष पृथक कर दिया गया था? वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में। निम्नलिखित में से कौन एक ग्रामीण परिवेश की विशिष्टता को नहीं दर्शाता है? ऑप्शन सी एकल परिवार की परंपरा। निम्न में से कौन सामाजिक परिवर्तन का कारक नहीं है? सामाजिक गतिशीलता। वह प्रक्रिया जिसमें समाज का निम्न वर्ग उच्च वर्ग या प्रतिष्ठित वर्ग का अनुसरण करता है तथा उस श्रेणी में शामिल होने के लिए प्रयासरत रहता है, क्या कहलाता है? ऑप्शन ए संस्कृतिकरण। भूमि सुधार उपायों अथवा भूमि सुधार नीतियां किन कारणों से प्रभावकारी साबित नहीं हुई हैं? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सा कारक चकबंदी कार्य में प्रमुख बाधक साबित हुआ है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ग्रामीण समाज में संपत्ति का मुख्य आधार कौन सा पाया जाता है? ऑप्शन डी सभी की सभी। सामाजिक वानिकी कार्यक्रम का उद्देश्य निम्नलिखित सभी क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण है। बसाए मतलब किसके सिवाय, जिसमें कि शामिल नहीं है, तो सिवाय किसके? नगरीय औद्योगिकी संपदाओं में। ऑप्शन बी। हरित क्रांति से कौन सा राज्य आर्थिक रूप से संपन्न हो गया? ऑप्शन बी पंजाब। माफ कीजिएगा, ऑप्शन सी है पंजाब। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत ग्राम पंचायतों का प्रावधान अव्यक्त किया गया है? आर्टिकल नंबर 40। किस समिति ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की थी? किस समिति ने? आप जानते हैं कौन सी समिति है पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा, वह है कौन सी? एलम सिंघवी समिति। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब है। उत्तर प्रदेश ग्रामीण आयुर्विज्ञान एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? सही जवाब होगा आपका ऑप्शन बी इटावा। और दोस्तों इसी के साथ आपका practice set number thirty complete हो जाता है। बढ़ते हैं आगे। Now practice set number thirty one. पहला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश राज्य के वित्तीय स्वास्थ्य की देखरेख तथा सरकारी लेन देन में पारदर्शिता लाने के लिए कौन सी वेबसाइट तैयार की गई है?
ऑप्शन बी कुशवानी। उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात वर्ष 2001 में आठ सौ अट्ठानबे से वर्ष 2011 में कितना तक पहुंच गया? ऑप्शन बी 912। किस मंडल को विश्व के उत्कृष्ट उद्योगों का केंद्र माना जाता है? आपका सही जवाब है मिर्जापुर, ऑप्शन बी। जमाबंदी से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन बी भू अधिकारों के प्रलेख से। उत्तर प्रदेश में किस प्रकार की मिलें सबसे अधिक संख्या में हैं? ऑप्शन सी चीनी मिलें। निम्न में से कौन गरीब विरोधी नीति से संबंधित है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। मध्य भारत में एक बीघा कितने हेक्टेयर के बराबर होता है? Option D point two five two nine hectare. किस शास्त्रीय नृत्य का उत्तर प्रदेश में उद्भव हुआ? Option B Kathak. Bharat की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व कितना है? That is population density. यहाँ पर आपका सही जवाब है ऑप्शन डी आठ सौ उनतीस। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों की शौचालयों के निर्माण के लिए नवंबर 2014 में उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने करोड़ रुपए का प्रावधान किया? छः सौ पचासी करोड़ रुपए। उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिलों सहित कितने प्रमुख मंडल हैं? ऑप्शन बी अठारह। ऑपरेशन बरगा का संबंध किससे है? बटाईदारों के संरक्षण से, ऑप्शन ए। गांव चलो योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन डी वर्ष 2005 में। डोला पालकी आंदोलन किससे संबंधित था? ऑप्शन ई शिल्पकार से। एनआरईजीपी का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन सी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम। उत्तर प्रदेश में प्रमुख रेल इंजन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? मुगल सराय क्षेत्र, ऑप्शन बी। ग्रामीण पर्यावरण की सुरक्षा किसकी रोकथाम के द्वारा की जा सकती है? उपयुक्त सभी। उत्तर प्रदेश राजमार्ग भू नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? वर्ष 1945 ईस्वी में। गांव के कुओं का पानी मनुष्यों की क्रियाकलापों से ही दूषित होता है, अतः रोकने का उपाय करना चाहिए।
ऑप्शन डी उपयुक्त सभी उपाय। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम that is mid day meal programme के अंतर्गत मध्याह्न भोजन को पकने, परोसने व उपभोग करने में स्वच्छता का ध्यान रखने के लिए जांच पड़ताल कितनी आवृत्ति पर करनी चाहिए? इसकी जांच पड़ताल आपको पर डे करनी होती है दैनिक। ऑप्शन डी। जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? Option C Mahoba. ब्रिटिश शासन के दौरान उत्तर प्रदेश में भूमि पंजीकरण किस अधिकारी द्वारा किया जाता था? ऑप्शन ए लिपिक। राज्यसभा में कितनी सीटें उत्तर प्रदेश से हैं? राज्यसभा में जो उत्तर प्रदेश की सीटें हैं वो हैं इकतीस सीटें हैं। Option C. BPL that is below poverty line सूचियों से छूटे हुए बीपीएल परिवारों को लाभ पहुंचाने के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? ऑप्शन डी समाजवादी पेंशन योजना। निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तर प्रदेश राज्य के अधीनस्थ न्यायिक सेवा के रूप में कार्य करता है? ऑप्शन सी इटावा जिला न्यायालय। और इसी के साथ आपका practice set number 31 complete हो जाता है। Now practice set number 32। पहला प्रश्न है, कौन सी उपभाषा राज्य के पश्चिमी भाग रोहिलखंड और ऊपरी दोआब में बोली जाती है? ऑप्शन बी खड़ी बोली। तहसील स्तर पर सरकारी निकायों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ई पंचायत समिति। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? ऑप्शन ई कानपुर। हाल ही में केंद्र सरकार को प्रस्तुत की गई सी रंगराजन की रिपोर्ट के अनुसार कोई व्यक्ति जो ग्रामीण क्षेत्रों में कितने रुपए से अधिक खर्च करता है तो उसे गरीब नहीं समझा जाएगा। ऑप्शन ए बत्तीस रुपए। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से कहां से सर्वाधिक पीतल उत्पादों का निर्यात किया जाता है? ऑप्शन ए मुरादाबाद। उत्तर प्रदेश कितने जिलों में विभाजित है? ऑप्शन ए पचहत्तर। अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत परिवार परियोजना की इकाई जो लागत है वह कितने से कम नहीं होनी चाहिए? ऑप्शन डी पचास हजार रुपये।
सुल्तानपुर ने अधिक वानिकी योजना की कुशल कार्य प्रणाली के लिए केंद्रीकृत डाटाबेस की समस्या का समाधान करने की पहल की है। यहाँ पर सही जो ऑप्शन होगा जो फिल किया जाएगा वो होगा नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। राष्ट्रीय सूचना केंद्र सुल्तानपुर ने सामाजिक वानिकी योजना की कुशल कार्य प्रणाली के लिए केंद्रीकृत डाटाबेस की समस्या का समाधान करने की पहल की है। अगला है कि उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन बी प्रयागराज में। भारत में स्थित किस शहर को विश्व का सबसे पुराना शहर माना जाता है? Option B Varanasi. चमड़े की वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध जिला कौन सा है? ऑप्शन ए आगरा और कानपुर। इंदिरा आवास योजना जो एक केंद्र समर्थित योजना है, इसका राज्य सरकार के साथ लागत सहभाजन अनुपात कितना है? तो सेंटर और स्टेट का जो रेशियो है यहाँ पर आपका सही जवाब होगा पचहत्तर इष्ट पच्चीस। भूकृषि का रिकॉर्ड कौन सा है? ऑप्शन ए गिरदावरी। एक बिस्वा का एक बीघा से क्या अनुपात है? एक बिस्वा, ऑप्शन डी, मतलब कि बीस बिस्सा में एक बीघा, ठीक है। एक एकड़ कितने वर्ग गज के बराबर होता है? फोर एट फोर जीरो वर्ग गज। एन आर ई जी पी का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन सी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम। जिला अस्पतालों के लिए भारतीय लोक स्वास्थ्य मानकों के अनुसार दस लाख जनसंख्या वाले प्रत्येक जिले में कम से कम कितने बिस्तर होने चाहिए? तीन सौ बिस्तर होने चाहिए। घरेलू व्यक्तिगत सौर जल हीटर के लिए आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश राज्य में क्या प्रोत्साहन दिया जाता है? ऑप्शन डी छूट। उत्तर प्रदेश की प्रमुख व्यावसायिक फसल क्या है? ऑप्शन बी गन्ना। एक ग्राम पंचायत में ग्राम की वार्डों से चुने हुए कितने सदस्य होते हैं जिन्हें पंच कहा जाता है? सात से सत्रह। उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन बी भारत का राष्ट्रपति। उत्तर प्रदेश में एक वर्ष में न्यूनतम कितनी ग्राम सभा की बैठक होनी चाहिए? कम से कम दो बैठक, ऑप्शन डी। एक व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने की न्यूनतम आयु सीमा कितनी है?
ऑप्शन ए इक्कीस वर्ष। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम के अंतर्गत विद्यालय स्तर पर बच्चों के न्यून भार की प्रतिशतता का आकलन किस आवृत्ति पर किया जाना चाहिए? ऑप्शन ए अर्धवार्षिक। M G N R E G A के अंतर्गत सामा, सामग्री संगठक के मामले में केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा किए गए निधिकरण का जो अनुपात होता है वह कितना होता है? तो पचहत्तर और पच्चीस का रेशियो होता है, है ना, जिसमें कि पचहत्तर प्रतिशत कितना हो, किसका होता है? केंद्र का, और राज्य का जो होता है वो पच्चीस परसेंट खर्च करती है मनरेगा योजना के अंतर्गत। और इसी के साथ आपका प्रैक्टिस सेट नंबर जो है थर्टी टू कंप्लीट हो जाता है। चलिए अगला प्रैक्टिस सेट नंबर आपका थर्टी थ्री है। पहला प्रश्न है स्वदेशी हल। तो स्वदेशी जो हल है वह जुताई का एक प्राथमिक उपकरण है, ऑप्शन डी। ईख की आदशाली किस्म की फसल अवधि क्या होती है? ऑप्शन बी अट्ठारह महीने। माह में लगभग, माफ कीजिएगा, भारत में लगभग नब्बे प्रतिशत सिंचाई क्षेत्र किसके अंतर्गत है? ऑप्शन डी सतही सिंचाई। निम्नलिखित में से कौन सा वृक्षीय सब्जी है? ऑप्शन डी करी पत्ता। भारत में कितने प्रतिशत ग्रामीण घरों की बिजली सुलभ है? ऑप्शन सी छप्पन प्रतिशत। भारत में मिट्टी के तेल का खुदरा बाजार मूल्य कितना है? ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जनगणना 2011 के अनुसार ग्रामीण भारत की आबादी कितनी है? तिरासी दशमलव तीन करोड़। हरित क्रांति का लाभकारी वरदान किन विशेष फसलों के लिए है? गेहूं और चावल। ग्रामीण भारत में सर्प की कौन सी प्रजाति अधिक संकटापन्न है? Option D Russell viper. अधिया और बटाई शब्दों का प्रयोग किस अभिप्राय से किया जाता है? सही जवाब है ऑप्शन डी फसल की साझेदारी प्लस कृषि कार्य बैठक, ऑप्शन डी। सिराजी और बसरा किसकी उत्तम प्रजातियां हैं? ऑप्शन ए कबूतर की। भारत में सर्वाधिक और सबसे महत्वपूर्ण मिट्टी समूह कौन सा है?
जलोढ़ मृदा, ऑप्शन ए। भारत में ग्राम पंचायतों की संख्या है गैर आबादी वाले गांव से अधिक। गूटी का प्रयोग आमतौर पर किसके संवर्धन के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए लीची। उत्तर प्रदेश का मलिहाबाद किस लिए प्रसिद्ध है? दशहरी आम के लिए। पकते ही हरा टमाटर लाल क्यों हो जाता है? क्लोरोप्लास्ट के क्रोमोप्लास्ट में बदलने के कारण। यदि दूध से क्रीम को अलग कर लिया जाए तो दूध का घनत्व तो क्या होता है? ऑप्शन ए बढ़ जाता है। लहसुन की तीव्र गंध का कारण क्या है? इसका कारण होता है सल्फर यौगिक, ऑप्शन सी। टपका किस फसल का अंतिम चरण होता है? आम का। कच्चे फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन डी इथेन का। भारत के पशु कल्याण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी चेन्नई में। निम्न में से कौन ग्रामीण क्षेत्र का जमीनी करता धरता है? लेखपाल। उत्तर प्रदेश में किस प्रकार की मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है? जलोढ़ मृदा। उत्तर प्रदेश के किस भूभाग में वार्षिक वर्षा सर्वाधिक होती है? ऑप्शन बी तराई क्षेत्र में। विश्व में केले का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? 25 का सी है ऑप्शन यहाँ पर आपका अपना प्यारा भारत। और इसी के साथ आपका आपका सही सब जो प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो जाता है वह 33 आपका कंप्लीट हो जाता है पूरी तरह। चलिए अगला प्रैक्टिस सेट नंबर आपका 34 है। पहला प्रश्न है कि और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि नहीं, यह उद्गार किसका है? यह है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन ए। भारत में रजत क्रांति किससे संबंधित है? अंडा और चिकन का उत्पादन से। महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख निम्न में से किस प्राचीन ग्रंथ में प्राप्त हुआ था? ऑप्शन यहाँ पर ए आपका सही जवाब है, शतपथ ब्राह्मण से। कृषि कार्य में लगे ट्रैक्टर की आवाज़ किस तरह से अधिक नहीं होनी चाहिए? किस स्तर से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो साउंड की आप जानते हैं डेसिबल में होता है। यहाँ पर आपका सही जवाब है 90 डेसिबल, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय मिट्टी का सफलता से उगाया जा सकता है? अम्लीय मिट्टी पर सफलता से।
तो अम्लीय मिट्टी पर सफलता से जो उगाया जा सकता है वह है तरबूज। पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? ऑप्शन सी खरबूजा की। उत्तर भारत में गेहूं की फसल की हेरफेर किससे की जाती है? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा धान, ऑप्शन ए। कूड़े से हरित ऊर्जा के निर्माण में कौन कौन से राज्य अग्रणी हैं? महाराष्ट्र और पंजाब, ऑप्शन बी। वैज्ञानिकों के अनुमान के अनुसार हमारे ग्रह पर कितने वृक्ष हैं? थ्री ट्रिलियन। अगला प्रश्न है कि कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार की रसोई में परंपरागत लकड़ी, गोबर आदि से खाना बनाया जाता है? 85 प्रतिशत, ऑप्शन डी। जाबो नामक ग्रामीण खेती करने का तरीका कहाँ विद्यमान है? नागालैंड में। निम्नलिखित में से कौन से जो आ, कौन से दो जुताई के प्राथमिक उपकरण हैं? मोल्ड बोर्ड हल और मृदा कुदाल, ऑप्शन डी। सिंचाई में जल प्रयोग की कुशल मितव्ययिता के अनुसार कौन सी प्रणाली श्रेयस्कर है? यह है ड्रिप प्रणाली, ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश में प्रचलित धरातल की माप से कौन सा सही नहीं है? धरातल की माप में से यहाँ पर आपका सही जवाब होगा दोस्तों बीस विषुवांशी बराबर जो दस बिस्सा दे रखा है यह गलत है। नेक्स्ट है कि वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगने की व्यवस्था को क्या कहते हैं? सही जवाब है आपका ऑप्शन डी, फसल रोपण अनुक्रम। प्रतिवर्ष भारत में कितना कृषि का कूड़ा और खरपतवार निकलता है? 350 मिलियन टन। अगला प्रश्न है कि भारत में पंचायतों की कुल संख्या कितनी है? सही जवाब होगा दो लाख चालीस हजार दो सौ दो। निम्नलिखित में से कौन सी रूट क्रॉप नहीं है? रूट क्रॉप यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ईख, ऑप्शन डी, ईख जो है नहीं है। गेहूं में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? बारह प्रतिशत होता है। परिक्षेत्रीय मृदा को और क्या कहते हैं?
ट्रांसपोर्टेड मृदा, ड्रिप मृदा, अलुवियल मृदा भी कहते हैं। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है, डी उपरोक्त सभी। दीमक को नष्ट करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रसायन कौन सा है? वह रसायन है मोनोक्रोटोफास, ऑप्शन बी। इनमें से कौन ग्रामीण विकास का वर्तमान कैबिनेट मंत्री है? Option B Giriraj Singh. फसल कटाई परीक्षण किस लिए किए जाते हैं? उपज का अनुमान लगाने के लिए, ऑप्शन बी। आंवले का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? प्रतापगढ़ में। खसरा और खतौनी कौन तैयार करता है? ऑप्शन सी कानूनगो अथवा लेखपाल। तो और इसी के साथ आपका Practice set नंबर चौंतीस कंप्लीट हो जाता है। अगला Practice set नंबर थर्टी फाइव है। पहला प्रश्न है कि भूमि की पैमाइश का जो कार्य है वह कौन सा विभाग करता है? ऑप्शन सी राजस्व विभाग। भूमि का उपयोग करने की एवज में किसानों से वसूल किया जाने वाला कर कौन सा है? ऑप्शन सी लगान। किस प्रदेश को धान का कटोरा कहा जाता है? धान का कटोरा, तो धान का जो कटोरा कहा जाता है आंध्र प्रदेश को। धरातल पर मापी गई क्षैतिज दूरियों, कोणों एवं ऊंचाइयों को मानचित्र पर प्रदर्शित करने की कला को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए मानचित्र कला। जमाबंदी तैयार की जाती है। ऑप्शन सी दो प्रतियों में। भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल कौन सी है? ऑप्शन ए चावल। निम्न में से सर्वाधिक प्रोटीन किसमें पाया जाता है? ऑप्शन बी सोयाबीन में। पूसा गोल्ड किसकी किस्म है? पूसा गोल्ड सरसों की एक किस्म है। नाबार्ड जो ग्रामीण विकास के लिए ऋण देता है वह एक क्या है? वह एक बैंक है। देश का प्रथम कृषि विद्यालय कहाँ है? ऑप्शन सी पंतनगर में। देश का प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? पुदुचेरी में। खरीफ की फसलें हैं ज्वार है, बाजरा है, ढैंचा है। ऑप्शन बी। धान के लिए सर्वाधिक उपजाऊ भूमि कौन सी है? ऑप्शन ए दोमट। एक कृषि खेत के मापन की सर्वोत्तम विधि क्या होगी? ऑप्शन ए जरीब द्वारा। कुटीर ज्योति योजना से निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम संबंधित है?
ऑप्शन सी, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे अपने करने वाले परिवारों को विद्युत उपलब्ध कराना। तेज हवा की गति कितनी होती है? तीस मील प्रति घंटा। भारत में कुल कितने गांव हैं? छः लाख चालीस हजार नौ सौ तीस। बहुप्रचलित सिंचाई का स्रोत क्या है? ऑप्शन ए ट्यूबवेल, नलकूप। ग्रामीण भारत में प्रत्येक वर्ष कितने प्रतिशत टीवी सेटों की बिक्री होती है? चौवालीस प्रतिशत। आंधी में हवा की गति कितनी होती है? अस्सी मील प्रति घंटा से अधिक। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? Option B Shimla. पीत क्रांति किससे संबंधित है? पीत क्रांति तिलहन उत्पादन से संबंधित है। भारत में आबादी वाले गांवों की कुल संख्या कितनी है? पाँच लाख सत्तानवे हजार चार सौ चौंसठ। Option C. निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश में बीहड़ों रेवनी का निर्माण करती है? सही जवाब होगा ऑप्शन ई यमुना। उत्तर प्रदेश के किन जिलों में पटसन की खेती की जाती है? ऑप्शन ई देवरिया और गोरखपुर में। इसी के साथ आपका practice set number thirty five complete हो जाता है।
अगला सेट है practice set number thirty six. पहला प्रश्न, फसल चक्र किसे कहते हैं? ऑप्शन ए विभिन्न फसलों की क्रमिक कृषि को। नीली क्रांति का संबंध किससे है? ऑप्शन बी मत्स्य पालन से। चकबंदी किसे कहते हैं? ऑप्शन डी खेती को टुकड़ों में विभक्त होने से रोकने एवं संचयित करने को चकबंदी कहते हैं। रेड रॉट रोग किस पौधे में लगता है? ऑप्शन सी गन्ने में। निम्न में खरीफ की फसल कौन सी है? ऑप्शन सी चावल। कंटूर विधि से खेती कहाँ की जाती है?
ऑप्शन ए पहाड़ों पर। भारत में सहकारिता आंदोलन की शुरुआत कब हुई? ऑप्शन डी वर्ष 1904 ईस्वी में। किसी क्षेत्र की औसत जलवायु को जानने के लिए निम्न में से किसका योगदान नहीं होता है? ऑप्शन सी वृक्षों की संख्या का। अपर्णा किस फसल का एक प्रकार है? ऑप्शन बी मटर की। ग्रामीण बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने वाली केंद्र सरकार की योजना को किसके रूप में जाना जाता है? ऑप्शन सी भारत निर्माण। नेक्स्ट, एक वर्ष में किसी निश्चित भूमि पर एक ही फसल उपजाना क्या कहलाता है? ऑप्शन बी एकल शस्यन। लूना श्री किसकी किस्म है? ऑप्शन ए धान की। ग्राम पंचायत क्या है? ग्राम पंचायत एक स्वायत्त शासन की एक इकाई है। ऑप्शन ए। पूसा बेकर एक नई प्रजाति है किसकी? ऑप्शन सी गेहूं की। भारत में जीवांश खेती की शुरुआत कब की गई? अक्टूबर 2004 में। केसर के लिए पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? ऑप्शन डी वर्तिकाग्र। ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? ऑप्शन डी अमरूद की। सेंट्रीफ्यूगल पंप का पानी निकालने के लिए कब प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन डी जब पानी का निकास मंद और स्रोत ज्यादा हो। धान में भूसी का प्रतिशत अनुमानतः कितना होता है? ऑप्शन सी बीस प्रतिशत। चावल के उन्नत बीज के प्रति हेक्टेयर बीजारोपण दर कितनी होती है? पंद्रह किलोग्राम। ऑप्शन बी। एक हार्स पावर बराबर कितना होता है? ऑप्शन बी सात सौ छियालीस वाट। केवल कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार की रसोई में मिट्टी की तेल से खाना बनाया जाता है?
एक प्रतिशत। अच्छा, इस सेट में यहाँ पर दो तीन क्वेश्चंस नहीं हैं तो ठीक है, बाईस के बाद तेईस नंबर लिख लो आप। तो दोस्तों जो क्वेश्चन स्किप हुए तेईस, चौबीस और पच्चीस, इनको आप ऑनलाइन में कवर कर लीजिए कि किसान चैनल का पीएम द्वारा कब उद्घाटन किया गया है, तो 26 मई 2015 को। और मिट्टी का कटाव सर्वाधिक किस प्रकार की मिट्टी में होता है? बलुई मिट्टी में। और भारत में कुल सिंचित क्षेत्र कितने हैं? तो पचपन प्रतिशत हैं। और इसी के साथ आपका practice set number thirty six complete हो जाता है। अगला सेट है आपका थर्टी सेवन नंबर। पहला प्रश्न है कि मौलिक अधिकारों को संविधान के किस भाग में रखा गया है? ऑप्शन सी भाग तीन। महिला सुरक्षा के लिए मिशन शक्ति की शुरुआत किस प्रदेश में आरंभ हुई है? ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश में। विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान स्थित है कहाँ पर? तो यह क्यों इंग्लैंड में, ऑप्शन ए। निम्न शहर निम्न शहरों नहरों में से निम्न नहरों में से किसे दामोदर नदी से निकाला गया है? एडन नहर। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार वर्ष 2001-11 की अवधि में देश की जनसंख्या वृद्धि का प्रतिशत कितना था? यानी जो डिकेडल ग्रोथ रेट है यहाँ पर पूछा जा रहा है, दशकीय वृद्धि। आपका सही जवाब है सत्रह दशमलव सात प्रतिशत। उत्तर प्रदेश सरकार ने भूमि विवाद खत्म करने के लिए कौन सी योजना की शुरुआत की है? ऑप्शन सी विरासत योजना। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी बी आर मेहता को, बलवंत राय मेहता। भारत का प्रथम डिजिटल गांव किस राज्य में है? ऑप्शन बी गुजरात में। भारत में कितने प्रकार की फसलीय ऋतुएं पाई जाती हैं? ऑप्शन सी तीन प्रकार की। भारत की वर्तमान में औसत फसल चक्र सघनता कितनी है? ऑप्शन सी 136 प्रतिशत है। इनमें से कौन सी फसल रबी की फसल नहीं है? ऑप्शन डी तरबूज। मक्का की पत्तियों की शीर्ष का सफेद होना किस बात का सूचक है? जिंक की कमी का। भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई? वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। एक गट्ठा या लाठा में कितने इंच होते हैं? ऑप्शन ए निन्यानबे इंच। सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट निम्नलिखित में से किस खाद्यान्न में पाया जाता है?
ऑप्शन बी मक्का। एक धुर किसके बराबर होता है? एक धुर बराबर एक वर्ग गट्ठा होता है। थायमीन की सर्वाधिक मात्रा वाला फल कौन सा है? थायमीन की। सही जवाब है ऑप्शन सी काजू। सीमांत कृषक किसे कहा जाता है? जिसके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले किसान हैं उन्हें आप सीमांत कृषक कहोगे। ग्राम शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम किस वेद में मिलता है? ऑप्शन ए ऋग्वेद में। विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? बलवंत राय मेहता ने। केंद्रीय कृषि एवं जैव प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? रांची झारखंड में। गाय को दुग्ध उत्पादन बढ़ाने के लिए क्या दिया जाता है? Prolactin, option A. राज्य और जिले के बीच समन्वयक होता है। ऑप्शन सी जिलाधीश के। भारत के कुल दुग्ध उत्पादन में किस पशु का सर्वाधिक योगदान है? ऑप्शन ए भैंस का। भारत की आत्मा गांव में बसती है, यह किस व्यक्ति का कथन है? यह था कथन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का, ऑप्शन सी। और इसी के साथ आपका practice set number thirty seven complete हो जाता है। सेट नंबर अड़तीस है। पहला प्रश्न है कि भारत में हरित क्रांति का श्रेय किसे जाता है? Correct answer option C doctor M S Swaminathan. Bharat में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? ऑप्शन सी जलोढ़ मृदा। भारत में किसके आगमन से मक्के की फसल आई? ऑप्शन ए पुर्तगाली। गांव चलो परियोजना किस राज्य में शुरू की गई? ऑप्शन ई गुजरात। पशुओं में खुरपका और मुंहपका रोग का क्या लक्षण है? चलने में तकलीफ होती है, दुर्बलता दुर्बलता फील होती है और मुंह में छाले जो है पड़ना, ये सभी के सभी जो है खुरपका और मुंहपका रोग के लक्षण हैं। इजारेदारी व्यवस्था किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में शुरू की गई थी?
Option C Warren Hastings. आशा का संबंध किससे है? ऑप्शन बी स्वास्थ्य विभाग से। भारतीय कृषि अनुसंधान एवं प्रबंधन अकादमी कहाँ स्थित है? हैदराबाद, तेलंगाना में। भारत के पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार शिल्पीकार किसे कहा जाता है? बलवंत राय मेहता को। जिले का सर्वोच्च राजस्व अधिकारी कौन होता है? Option A collector. राज्य वित्त आयोग एक क्या है? राज्य वित्त आयोग एक आपकी संवैधानिक संस्था है। आर्टिकल नंबर 243 आई में पढ़ेंगे आप। ऑप्शन सी आपका सही जवाब होगा। हरित क्रांति का नाम किसने दिया? William God, option C. लेखपाल के कार्यों का सामान्य निरीक्षण अधिकारी कौन है? ऑप्शन बी कानूनगो। एक एकड़ में कितना कच्चा बीघा होता है? 4.8 कच्चा बीघा। किस पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था की योजना शुरुआत हुई? ऑप्शन बी द्वितीय। निम्नलिखित में से कौन सी योजना महिला सशक्तिकरण से जुड़ी है? ऑप्शन ए सबला। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना के तहत वेब पोर्टल का नाम क्या है? ऑप्शन ए सौभाग्य। गरीब की गाय किसे कहा जाता है? गरीब की गाय बकरी को कहा जाता है। भारत में प्रथम योजना अवकाश कब घोषित किया गया? तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद। मुर्गियों में चेचक रोग किससे होता है? ऑप्शन ए वायरस विषाणु से। उत्तर प्रदेश में निःशुल्क विद्युत कनेक्शन योजना की शुरुआत कब की गई? वर्ष 2017 में। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना कब लागू की गई? 21 जनवरी 2020 को। भारत का प्रथम डिजिटल जिला कौन सा है?
नागपुर, महाराष्ट्र। भारत का प्रथम डिजिटल राज्य कौन सा है? Option A Kerala. फसलों को उगाने तथा मृदा के प्रबंधन में किस विज्ञान का अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन सी सस्य विज्ञान का। और इसी के साथ आपका practice set number 38 complete हो जाता है। अगला practice set number 39 है। पहला प्रश्न है कि ऑपरेशन बरगा किससे संबंधित है? सही जवाब होगा ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल के बटाईदारों से। गांव में क्लस्टर आधारित विकास किस योजना का मुख्य उद्देश्य है? Option D Shyama Prasad Mukherjee rurban mission का। अस्थायी बंदोबस्त किस कमेटी की सिफारिश पर लागू किया गया था? सर जॉन शोर की अध्यक्षता वाली कमेटी। केंद्रीय गन्ना प्रजनन संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन बी कोयम्बटूर में। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑप्शन बी श्वेत क्रांति से। भारत उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहलाता है। Option B Kanpur. Digital India का मुख्य उद्देश्य क्या है? ऑप्शन सी देश की पूरी व्यवस्था को इंटरनेट से जोड़ना। निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है? Option C Lord Ripon. Panchayati Raj में अशोक मेहता समिति ने कितने स्तरीय पंचायतों की सिफारिश की थी? अशोक मेहता ने। ऑप्शन बी द्विस्तरीय। अंतर्राष्ट्रीय गेहूं और मक्का अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? सीमेंट मैक्सिको में। भारत में पारंपरिक तौर पर क्षेत्रफल के मापन हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए जरीब का। निर्मल ग्राम योजना का संबंध किससे है? ऑप्शन सी ठोस एवं अर्धठोस कचरे मलमूत्र के स्वच्छ निस्तारण से। जवाहर ग्रामीण समृद्धि योजना तथा संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना को कब मर्ज किया गया था, एकत्रित कर दिया गया था? सितंबर 25 2001। 100 ग्राम अंडे में लगभग कितनी ग्राम वसा होती है? ऑप्शन बी 14 ग्राम। मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना का क्रियान्वयन कौन करता है?
ऑप्शन बी ग्राम्य विकास अनुभाग। न्यायग्राम परियोजना की आधारशिला किसने रखी? ऑप्शन ए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए बिहार। भूधारणा प्रणाली को रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत भारत में किसने की थी? भूधारणा प्रणाली की रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत भारत में किसने की थी? ऑप्शन ए थॉमस मुनरो ने। इलाके का सारा रिकॉर्ड किसके पास रहता है? ऑप्शन सी लेखपाल। राष्ट्रीय विकास परिषद में कौन शामिल होता है? ऑप्शन डी ए और सी दोनों, यानी योजना आयोग की सदस्य और साथ ही साथ राज्यों के मुख्यमंत्री। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? बांगर मिट्टी, ऑप्शन बी। वर्ष 2020-21 में भारत सरकार द्वारा डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के लिए कितनी राशि का आवंटन किया गया है? तीन हजार नौ सौ अट्ठावन करोड़, ऑप्शन सी। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? इज्जत नगर बरेली। मुर्गियों में सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी होती है? ऑप्शन ए रानीखेत। किस पंचवर्षीय योजना के दौरान देश में तीन लौह इस्पात संयंत्र स्थापित किए गए थे? ऑप्शन बी द्वितीय। और इसी के साथ आपका thirty nine number practice set complete हो जाता है। अगला सेट नंबर फोर्टी है। पहला प्रश्न है कि जमाबंदी का नवीनीकरण कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? ऑप्शन बी चार वर्ष। सांसद आदर्श ग्राम योजना में केंद्र सरकार द्वारा कितने करोड़ का बजट निर्धारित किया गया है? ऑप्शन डी कोई बजट निर्धारित नहीं। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन किस कार्यक्रम का नया स्वरूप है? ऑप्शन बी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। गेहूं की पहली सिंचाई लगभग कितने दिन में करनी चाहिए?
लगभग 20 से 25 दिन में। उत्तर प्रदेश में मध्यम किसान किसे कहते हैं? जिसके पास चार से दस हेक्टेयर जमीन वाले किसानों को कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? ऑप्शन सी नित्यानंद स्वामी। वर्ष 2001 और 11 के दौरान उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर क्या रही? उत्तर प्रदेश की डिकेडल ग्रोथ पूछी जा रही है। जैसे कि सेंटर की आपने देखा कि सत्रह दशमलव सात प्रतिशत, इसी तरह उत्तर प्रदेश की जो है वह बीस दशमलव दो तीन प्रतिशत है। ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश में दूसरी वन नीति कब लाई गई थी? वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी में। निम्नलिखित में से किस राज्य का सर्वाधिक कृषि क्षेत्र तालाबों द्वारा सिंचित किया जाता है? तमिलनाडु। निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? ऑप्शन सी जलोढ़ मृदा। निम्न में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है? ऑप्शन ए काली मिट्टी। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम का प्रारंभ किस पंचवर्षीय योजना में किया गया था? ऑप्शन डी पांचवी। पंचवर्षीय योजना को अनुमोदित करने वाली सर्वोच्च संस्था कौन सी है? राष्ट्रीय विकास परिषद। राजस्व प्रशासन का निम्नतम पद कौन सा है? ऑप्शन डी पटवारी लेखपाल। निम्नलिखित में से किसे लोकतंत्र की पाठशाला कहा जाता है? ऑप्शन सी स्थानीय स्वायत्त संस्थानों को। उत्तर प्रदेश को कितने जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? नौ। राष्ट्रीय स्तर पर नेशनल ई गवर्नेंस प्लान की घोषणा कब की गई? वर्ष 2006 ईस्वी में। ग्रामीण किसानों की आय को दोगुना करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा दी गई अवधि है 2022 में। विवेकानंद यूथ अवार्ड योजना जो उत्तर प्रदेश की एक योजना है और इसकी जिम्मेदारी किस विभाग को दी गई है?
तो यह प्रांतीय रक्षक दल प्लस युवा कल्याण विभाग, यानी ऑप्शन सी आपका सही जवाब होगा। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना के अंतर्गत युगल जोड़े को कितनी धनराशि प्रदान की जाएगी? ऑप्शन डी पचास हजार रुपये। आज़ादी के बाद प्रथम पशुपालन गणना कब हुई? तो प्रथम जो पशु गणना हुई थी वह हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्यावन। अगला प्रश्न है कि पशु गणना कितने वर्ष के अंतराल पर होती है? आपका सही जवाब होगा पांच वर्ष। गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शन ए ग्रेटर नोएडा में। राष्ट्रीय स्तर पर उत्तर प्रदेश का कुल जनसंख्या प्रतिशत है सोलह दशमलव इक्यावन प्रतिशत। टोटल पॉपुलेशन का, जो उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन है, टोटल पॉपुलेशन का सोलह दशमलव इक्यावन प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश में मनरेगा का क्रियान्वयन कितने चरणों में किया गया? ऑप्शन बी तीन चरणों में। और इसी के साथ आपका practice set number forty complete हो जाता है। चलिए अगला Practice set नंबर फोर्टी वन है। उत्तर प्रदेश में पहली वन नीति कब लाई गई थी? वर्ष उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। भारत में सिंचाई का प्रमुख साधन कौन सा है? कुएं और नलकूप। नौवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में बीपीएल के लिए निर्धारित की गई वार्षिक पारिवारिक आय का स्तर क्या था? बीस हजार रुपये वार्षिक। मध्याह्न भोजन योजना में पर्वतीय राज्यों में केंद्र एवं राज्य के बीच खर्चों का निर्वहन किस अनुपात में किया जाता है? तो नब्बे और दस का रेशियो होता है, नाइन्टी इज टू टेन। पूरे उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना को कब शुरू किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस समिति के सुझाव पर की गई?
यम नरसिंहम समिति, ऑप्शन सी। अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई? खड़ी बोली, ऑप्शन सी। तानसेन का मकबरा कहाँ पर है? Option A Gwalior. 2011 की जनगणना स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना थी? ऑप्शन बी सातवीं। 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा राज्य जनसंख्या में पहले स्थान पर है? Option B Uttar Pradesh. Bharat में राष्ट्रीय स्तर पर वन नीति कब लाई गई? ऑप्शन बी वर्ष 1988 ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में वन निगम की स्थापना कब की गई थी? 25 नवंबर 1974 को। नलकूपों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? Option C Uttar Pradesh. Rajasthan नहर का नया नाम क्या है? ऑप्शन बी इंदिरा गांधी नहर। रेगुर मृदा किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है? ऑप्शन बी कपास। उत्तर प्रदेश में निम्न में से किस मिट्टी का क्षेत्र सर्वाधिक है? ऑप्शन ए जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मृदा। भारत में अभी तक कितनी पंचवर्षीय योजनाएं घोषित की जा चुकी हैं? ऑप्शन बी बारह। ऑप्शन बी बारह। आगे बढ़ते हैं। भारत की कुल पंचवर्षीय योजनाओं में कितने योजना अवकाश हुए हैं? ऑप्शन बी दो। भारत के संविधान में जिला शब्द किस अनुच्छेद तथा किस संदर्भ में प्रयुक्त हुआ है? तो आर्टिकल नंबर 233 है और जिला न्यायाधीश के संदर्भ में प्रयुक्त हुआ है। लेखपाल खसरा तैयार करके अगले वर्ष किसके पास जमा कर देता है? ऑप्शन बी रजिस्ट्रार कानूनगो के पास। धान किस ऋतु की फसल है? ऑप्शन बी खरीफ। चावल के उत्पादन में सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है? Option B China. Digital India योजना किस वर्ष शुरू की गई थी?
ऑप्शन सी वर्ष 2015 में। डिजिटल संचार से इकोसिस्टम में हुए बदलाव और प्रगति को ध्यान में रखकर राष्ट्रीय दूरसंचार नीति को क्या कहा जाएगा? ऑप्शन बी राष्ट्रीय डिजिटल संचार नीति। उत्तर प्रदेश चावल निर्यात प्रोत्साहन योजना कब तक प्रभावी रहेगी? ऑप्शन बी वर्ष 2022 तक। और इसी के साथ आपका practice set number 41 complete हो जाता है। Now practice set number 42। पहला प्रश्न है कि कुटीर ज्योति योजना से निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम संबंधित है? ऑप्शन ए ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को विद्युत उपलब्ध कराना। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के तहत कितनी रकम की सहायता दी जानी चाहिए? रुपीस पच्चीस लाख रुपए। इनमें से कौन सी भैंस की किस्म है? मुर्रा, बदावरी तो नागपुरी, सभी के सभी। ऑप्शन डी। राजस्व परिषद के न्यायिक मामलों में कितने सदस्य होते हैं? ऑप्शन ए सात सदस्य। मुख्यमंत्री व्यापारी दुर्घटना बीमा योजना का नाम पहले क्या था? ऑप्शन बी जोखिम जीवन व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना। उत्तर प्रदेश में भाभर क्षेत्र का निर्माण किस मिट्टी से हुआ है? कंकरीली एवं पथरीली। निम्नलिखित में से कौन सा भूमि सुधार भारत में सबसे पहले प्रारंभ किया गया? ऑप्शन सी जमींदारी उन्मूलन। जाफराबादी किस एक पशु की भारतीय नस्ल है? ऑप्शन ए भैंस। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1831 ईस्वी में। जो क्षेत्र ग्रामीण से नगरीय क्षेत्र में परिवर्तित हो रहा है उस क्षेत्र का गठन किसमें किया जाएगा? ऑप्शन ए नगर पंचायत। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का औसतन जनघनत्व कितना है?
ऑप्शन ए आठ सौ उनतीस प्रति वर्ग किलोमीटर। उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? Option A Lakhimpur Kheri. Uttar Pradesh one प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन सी कानपुर में। उत्तर प्रदेश का परीक्षा बांध किस नदी पर अवस्थित है? ऑप्शन ए बेतवा नदी। उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? ऑप्शन डी रामगंगा। राकड़ मिट्टी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। ऑप्शन सी पर्वतीय एवं पहाड़ी ढालों पर। किस पंचवर्षीय योजना को समय से पहले बंद कर दिया गया था? ऑप्शन बी पांचवी। राष्ट्रीय विस्तार सेवा किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? ऑप्शन ए प्रथम। उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम कब पारित किया गया? वर्ष 1950 ईस्वी में। चावल का कटोरा किस राज्य को कहा जाता है? Option C Andhra Pradesh. अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन सी मनीला, फिलीपींस में। मुख्यमंत्री किसान एवं सर्वहित बीमा योजना के तहत जरूरत पड़ने पर कितने रुपए तक कृत्रिम अंग लगाने में निर्वहन किया जाएगा? ऑप्शन बी एक लाख रुपए। भारत अंडे के उत्पादन में विश्व में किस स्थान पर है? ऑप्शन सी तृतीय स्थान पर है। वर्ष 2017 की पशु गणना के अनुसार कौन सी पशु गणना थी 2017 वाली? इसके बाद आप जानते हैं पशु गणना हर बाईस, हर पाँच साल पे होगी, यानी 2022 में होगी अगली। तो बताइए 2017 की जो पशु जनगणना रही, पशु गणना रही, वह कौन सी रही? तो वह बीसवीं पशु गणना रही। ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का संबंध किससे है? तो यह वाराणसी घराने से है। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही जवाब होगा। और इसी के साथ आपका प्रैक्टिस सेट नंबर बयालीस कंप्लीट हो जाता है। अगला प्रैक्टिस सेट नंबर आपका तिरालीस है। पहला प्रश्न है कि राजस्व परिषद न्यायिक के कार्य क्या होते हैं? ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। ऋग्वेद में सर्वाधिक उल्लेखित नदी कौन सी है?
ऑप्शन ए सिंधु नदी। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पाई नगर कौन सा है? Option A Rakhigarhi. Siraj Hind किस नगर को जाना जाता है? ऑप्शन सी जौनपुर को। उत्तर प्रदेश की किस नहर से सर्वाधिक क्षेत्र की सिंची सिंचाई की जाती है? ऑप्शन सी शारदा नहर। सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। बुंदेलखंड क्षेत्र की किसी एक नहर का नाम है। तो बुंदेलखंड क्षेत्र की एक नहर है जिसका नाम है बेतवा नहर, ऑप्शन सी। 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को भारत की महान सिपाही विद्रोह का प्रारंभिक विस्फोट कहाँ से हुआ था? ऑप्शन बी मेरठ से। चकबंदी लेखपाल किसकी अधीन होता है? ऑप्शन बी चकबंदी आयुक्त। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? Option B Mahoba. निम्नलिखित में से कौन सा कार्य प्रशासनिक राजस्व परिषद के अंतर्गत आता है? 11 का आंसर जो है भू अभिलेखों का राजस्व रखाव प्लस मालगुजारी, लगान वसूलना और भूमि अर्जन। ठीक है, तो सभी के सभी ऑप्शन डी आपका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि द्वितीय योजना अवकाश की अवधि क्या है? आपका सही जवाब हो जाएगा वर्ष 1990 और 92 के मध्य। राजकीय वन किसे कहते हैं? राजकीय वन। आपका सही जवाब होगा जो वन पूर्णतः राजकीय संरक्षण में हो। उत्तर प्रदेश का भौतिक क्षेत्र है तो भाभर एवं तराई, मध्य के मैदानी क्षेत्र, दक्षिण के पठारी, सभी के सभी, ऑप्शन डी। वन रिपोर्ट कितने वर्ष के अंतराल पर जारी की जाती है? जैसे कि आप जानते हैं जनगणना आपकी 10 होती है, पशुगणना 5 पे होती है। इसी तरह यहाँ पर वन रिपोर्ट बताना है। जैसे कि अभी आप पढ़ते होंगे रिसेंट की वन रिपोर्ट, स्थिति रिपोर्ट 2019, उसके बाद आप देखेंगे कि हर 2 साल पे जारी की जाती है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों 2 साल का मतलब ऑप्शन ए। ठीक है। उत्तर प्रदेश में कुल सिंचित भूमि का कितना प्रतिशत नहरों द्वारा सिंचित है?
ऑप्शन सी अठारह दशमलव दो प्रतिशत। विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना की शुरुआत कब हुई? 24 जनवरी 2019 को। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? ऑप्शन बी बेतवा नदी पर। किस प्रकार की मिट्टी अधिकतम पानी संजोए रखती है? ऑप्शन सी मटियार मिट्टी। भिलाई लौह इस्पात संयंत्र जो कि छत्तीसगढ़ में है, इसके सहयोग से लगाया गया है। किसके सहयोग से? आपका सही जवाब होगा रसिया, ऑप्शन ए। तृतीय पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? वर्ष 1961 से छियासठ तक। गंगा यमुना मैदानी क्षेत्र का वह भाग जहां बाढ़ का जाल नहीं पहुंच पाता है, वैसी मृदा को कहा जाता है बांगर मृदा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि जलोढ़ मृदा में किस रसायन की प्रचुरता रहती है? ऑप्शन ए पोटासियम चूना। अनवरत योजना किस प्रधानमंत्री ने शुरू की थी? अनवरत योजना। ऑप्शन सी मोरारजी देसाई। अंतिम प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में तहसील दिवस या संपूर्ण समाधान दिवस प्रत्येक माह में कब होता है? ऑप्शन बी प्रत्येक माह के प्रथम एवं तृतीय मंगलवार को। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है और इसी के साथ आपका प्रैक्टिस सेट नंबर तिरालीस तक कंप्लीट हो जाता है।
चलिए अगला practice set number third forty four number है। चलिए पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन ए कटक उड़ीसा में। मक्का के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? Option B America. वीरांगना दल का गठन किस योजना में किया गया? ऑप्शन सी किशोरियों के लिए योजना। कामधेनु योजना किससे संबंधित है? ऑप्शन बी दुग्ध उत्पादन से। कौन सा सिंचाई जल का भूगर्भिक स्रोत है? ऑप्शन डी कुआं। निम्नलिखित में से कौन ग्रामीण जीवन की एक प्रमुख विशेषता है? ऑप्शन ए परिवारवाद। व्यक्ति के सीखे हुए व्यवहार को हम क्या कहते हैं? ऑप्शन डी संस्कृति। आधुनिकीकरण का परिणाम क्या होता है?
ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? Option B Gorakhpur. शीत ऋतु में उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का तापमान सबसे कम रहता है? पश्चिमी गंगा का मैदान। जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात कितना है? शिशु लिंगानुपात राज्य में, तो यहाँ पर राज्य में आप पूरा इसको भारत कर लीजिए, ठीक है। भारत करेंगे तभी आपका ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा, ठीक है। यदि आप यहाँ पर यूपी कर लेंगे तो यहाँ पर आपका 902 हो जाएगा। चलो आगे चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप करिए कि जनगणना 2011 के अनुसार चाइल्ड जो सेक्स रेशियो है वह कितना है पूरे भारत का? 919 है, ठीक है। अगला है कि जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग कितना प्रतिशत है? ऑप्शन बी सही जवाब होगा सैंतालीस दशमलव सात एक प्रतिशत। वन रिपोर्ट जारी करने की शुरुआत कब हुई है? वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में। वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना किससे संबंधित है? ऑप्शन बी वृक्षारोपण एवं वन्यजीव संरक्षण को बढ़ावा देने से। गोविंद वल्लभ पंत सागर योजना जो यह परियोजना है यह अवस्थित कहाँ पर है? तो यह सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में है। निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? ऑप्शन सी गोकुल बैराज परियोजना। उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला अवनालिका अपरदन से अधिक प्रभावित है? इटावा। उत्तर प्रदेश में वायु अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र। नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी? छठी पंचवर्षीय योजना। सभी को भोजन तथा रोजगार सृजन किस पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता थी? सातवीं। गांव की जमीन के नक्शे को क्या कहा जाता है? ऑप्शन बी सजरा। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कौन सा जिला गन्ने के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है? मुजफ्फरनगर। नील विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था?
ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल से। कन्या सुमंगला योजना को कौन से विभाग द्वारा संचालित किया जा रहा है? ऑप्शन डी महिला कल्याण विभाग के द्वारा। वृद्धावस्था पेंशन योजना में लाभार्थी को कितने रुपए दिए जाते हैं? ऑप्शन ए पाँच सौ रुपये। और इसी के साथ आपका practice test number 44 complete हो जाता है। Practice set number 45 है। पहला प्रश्न है कि आधुनिकीकरण ने मानव मन के किस दृष्टिकोण में परिवर्तन किया है? ऑप्शन डी सभी। ग्रामीण परिवेश में कच्चे मकानों पर चांद, सूरज, पक्षियों के चित्र, लोक नृत्य तथा गीत क्या दर्शाते हैं? ऑप्शन ए ग्रामीण संस्कृति। निम्न में से कौन सी विधा ग्रामीण समाज में मनोरंजन से जुड़ी सांस्कृतिक विधा नहीं है? Option D cinema. जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? Option B Ghaziabad. ग्रामीण समाज से संबंधित निम्न कथनों में से सही को चिन्हित कीजिए। ऑप्शन डी एक सामाजिक समूह या वर्ग में निरंतर बदलाव नहीं होता है। इंदिरा आवास योजना जो कि एक केंद्र समर्थित योजना है, इसका राज्य सरकार के साथ लागत सहभाजन का अनुपात क्या है? तो इंदिरा आवास योजना में सेंटर का जो स्टेट होता है वह सौ में कितना रेशियो है? तो सौ में पचहत्तर सेंटर का होता है और राज्य का जो है वो पच्चीस है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इलाहाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ऑप्शन बी जॉर्ज यूले ने। जनगणना 2011 के अनुसार अनुसूचित जनजातियों में लिंग अनुपात कितना है? ऑप्शन बी नौ सौ इक्यावन। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन बी नीलगिर पहाड़ी। उत्तर प्रदेश में सामाजिक वानिकी योजना कब शुरू की गई थी? वर्ष 1976 ईस्वी में। उत्तर प्रदेश का प्रथम वनग्राम कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए सोनभद्र में। अगला प्रश्न है कि फुलहार झील भारत के किस राज्य में स्थित है?
ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना प्रधानमंत्री के किस जन्मदिन पर प्रारंभ की गई थी? तो कौन से प्रधानमंत्री रहे हैं दोस्तों? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी। इनमें से कौन सी आलू की किस्म नहीं, आलू की किस्म है? इसमें की जो आलू की किस्म है वो है सभी के सभी, कुफरी चंद्रमुखी, चिप्सोना वन, कुफरी ललिम लालिमा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कृषि की दृष्टि से सबसे हानिकारक योजना कौन सी है? ऑप्शन सी नौवीं। द्वितीय पंचवर्षीय योजना का प्रारूप किसने तैयार किया था? ऑप्शन सी पीसी महालनोबिस। रबी फसल की समाप्ति का समय क्या होता है? मार्च अप्रैल। आलू के उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है? ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। एक कंचवासी किसके बराबर होता है? बीस उनवासी के। किस सत्याग्रह में सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार जी की उपाधि मिली है? ऑप्शन सी बरदौली सत्याग्रह। मोपला विद्रोह किससे संबंधित है? मोपला विद्रोह मालाबार तट केरल के मुस्लिम किसानों से संबंधित है। ऑप्शन सी। ओटीएस योजना के तहत यदि कोई व्यक्ति एक मुफ्त पैसा जमा, यदि एक व्यक्ति पैसा जो है वो एक मुफ्त देना चाहता है तो उसे कितने प्रतिशत की छूट दी जाएगी ओटीएस योजना के तहत? तो उसको दो प्रतिशत की छूट दी जाएगी। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब है। महामाया गरीब आर्थिक मदद योजना किस राज्य की योजना है? आपका सही जवाब होगा उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी। प्रथम ऑनलाइन पशु गणना कौन सी पशु गणना है? ऑप्शन डी बीसवीं। वर्ष 2012 की तुलना में 2017 में पशुधन में कितना प्रतिशत की वृद्धि हुई है? चार दशमलव छः प्रतिशत, ऑप्शन बी। और इसी के साथ आपका पैंतालीसवां जो प्रैक्टिस सेट है वह कंप्लीट हो जाता है।
अगला प्रैक्टिस सेट नंबर आपका 46 है। निम्नलिखित में से कौन सी फसल दलहन व तिलहन दोनों में आती है? Option A soybean. Jawaharlal Nehru ने राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट में सर्वप्रथम पंचायती राज का शुभारंभ किया था। कब? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को। ऑपरेशन फ्लड का तीसरे चरण का समय क्या था? वर्ष उन्नीस सौ पचासी से पंचानबे। भारत में योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। निम्न में से कौन सा धर्म से संबंधित व्यवहार नहीं है? धर्म से संबंधित जो व्यवहार नहीं है वह है बाल विवाह, ऑप्शन सी। पंचायती राज व्यवस्था को सुदृढ़ बनाने के लिए कौन सा संविधान संशोधन किया गया है? इक्यासीवां संविधान संशोधन के संविधान संशोधन द्वारा नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। ऑप्शन बी चौहत्तरवां संविधान संशोधन। और वहीं पर ज़्यादा पूछा जाने वाला पंचायती राज भी है जो कि तिहत्तरवें के तहत जोड़ा गया था। किस समिति ने चतुर्थ स्तरीय पंचायत व्यवस्था का सुझाव दिया था? एक तो दो स्तरीय था, त्रिस्तरीय तो बलवंत राय मेहता का, दो स्तरीय जो था अशोक मेहता का। अब चतुर्थ स्तरीय बताइए किसने व्यवस्था का सुझाव दिया था? तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा जी बी के रावत समिति ने, ऑप्शन बी। ऑपरेशन फ्लड के सूत्रधार कौन है? सूत्रधार है वर्गीज कुरियन, अमूल के फाउंडर। निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार नैतिकता से संबंधित नहीं है? सही जवाब होगा आपका ऑप्शन डी सदाचार। रैयतवाड़ी व्यवस्था का खाका किसने तैयार किया था? तैयार करने वाले थे अलेक्जेंडर रीड, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि एक डिसमिल किसके बराबर होता है? सही जवाब होगा ए और बी दोनों। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम के अंतर्गत मध्याह्न भोजन की पकाने, परोसने व उपभोग में स्वच्छता का ध्यान रखने के लिए जांच पड़ताल कितनी आवृत्ति पर करनी चाहिए? सही जवाब होगा आपका ऑप्शन बी दैनिक। पशु गणना 2017 के अनुसार देश में कुल भैंसों की जो संख्या है वह कितनी है? 109.85 मिलियन। पशु गणना 2017 के अनुसार 2012 की तुलना में गधों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? गधों की।
तो वृद्धि जो हुई है वह एक प्रकार से आप कहेंगे ऋणात्मक रही है, है ना, कमी ही हुई है, तो पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत वृद्धि जो है वो ऋणात्मक रही। सबसे अधिक मात्रा में केसर जो मिलता है वह जम्मू कश्मीर, ऑप्शन सी। भारत में सहायता क्लब की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? सही जवाब आपका हो जाएगा द्वितीय। वर्ष 1925 ईस्वी में कांग्रेस की कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ऑप्शन सी सरोजिनी नायडू ने। वन रिपोर्ट 2019 की अनुसार किस क्रम की रिपोर्ट है? तो ये जो वन रिपोर्ट 19 की रही है वो कौन सी रिपोर्ट रही है? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा यह सोलहवीं रिपोर्ट रही है। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाते हैं? 21 मार्च को। इनमें से कौन मीट्रिक इकाई नहीं है? ऑप्शन सी एकड़। जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? लोवेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है उत्तर प्रदेश की किस डिस्ट्रिक्ट में? आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी ललितपुर। सघन वृक्षारोपण कार्यक्रम किस वर्ष चलाया गया? ऑप्शन सी 2005-6 में। मनरेगा के अंतर्गत संगठक के मामले में केंद्र और राज्य का जो हिस्सा है वह कितना है? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा 75 और 25 रेशियो है। राष्ट्रीय कृषक आयोग किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया है? ऑप्शन बी 11वीं पंचवर्षीय योजना। और इसी के साथ आपका practice set number 46 complete हो जाता है। अगला आपका प्रैक्टिस सेट है 47। पहला प्रश्न है कि पीली क्रांति किससे संबंधित है? तो जो पीली क्रांति है वह तिलहन उत्पादन से। पपीते में खाया जाने वाला भाग कौन सा है? ऑप्शन डी मध्य व अंतःफलाभित्ति। शुष्क खेती वहां की जाती है जहां वर्षा होती है। कितने सेंटीमीटर? 50 सेंटीमीटर से कम वहां शुष्क खेती की जाती है जहां वर्षा 50 सेंटीमीटर से कम होती है।
फार्म पर फसल उगाने के साथ पशुपालन करना क्या कहलाता है? Mix farming. महालवाड़ी व्यवस्था किसके शासनकाल में लागू हुई थी? Lord William Bentinck. पंचायतों की अवधि कितनी होती है? पंचायतों की अवधि पाँच वर्ष होती है प्रथम अधिवेशन से। किस संविधान संशोधन के तहत अरुणाचल प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों के लिए पंचायत में आरक्षण संबंधी प्रावधान समाप्त कर दिया गया है? तिरासीवें संविधान संशोधन के तहत। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? करनाल, हरियाणा में। रैयतवाड़ी व्यवस्था कब बनाई गई थी? वर्ष उन्नीस सत्रह सौ बानबे ईस्वी में। गेहूं की रोटी निम्न में से किसके कारण फूलती है? ऑप्शन सी, ईस्ट के कारण। जिला स्तर पर मनरेगा का परिचालन किस इकाई द्वारा किया जाता है? जिला ग्राम्य विकास अधिकरण, ऑप्शन सी। मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा कब दिया गया था? जून 2015 में। महिला डेयरी योजना किस विभाग द्वारा लागू की गई थी? ऑप्शन डी, दुग्ध विकास विभाग के द्वारा। वर्ष 2019 की वन रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल कितना वन क्षेत्र पाया जाता है? सोलह हजार पाँच सौ बयासी वर्ग किलोमीटर। वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितना प्रतिशत वृक्षावरण पाया जाता है? तीन दशमलव जीरो चार प्रतिशत। वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार उत्तर प्रदेश में प्रथम उत्तर प्रदेश में जो मध्यम सघन वन है वह कितने वर्ग किलोमीटर है? चार हजार अस्सी वर्ग किलोमीटर। किस कारागार में पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई थी? Option C, Gorakhpur. One report 2019 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र पाया जाता है? सोनभद्र में। उत्तर प्रदेश में वर्षा मुख्यतः किस मानसून से होती है? बंगाल की खाड़ी। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है। उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त निम्नलिखित में से कौन थे? सही जवाब होगा आपका विशंभर दयाल। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन ए कानपुर नगर। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे कम ग्रामीण आबादी वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन बी गौतम बुद्ध नगर। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। प्रख्यात कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन सी झांसी में। आशा किस कार्यक्रम की देन है? ऑप्शन बी राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन। और इसी के साथ आपका practice set number 47 complete हो जाता है। अगला है Practice set 48। पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? आपका सही जवाब होगा इंदौर में। आदर्श सेवा ग्राम योजना की शुरुआत किस गांव से हुई है? सही जवाब है श्री सुंदरम से। अगला प्रश्न है आपका, वर्ष 2001 और 11 के बीच उत्तर प्रदेश की जनघनत्व में जो वृद्धि हुई है वह कितना वर्ग किलोमीटर है? तो प्रति वर्ग किलोमीटर में जो वृद्धि है दोस्तों वह जो है 139 प्रति वर्ग किलोमीटर है। मिट्टी का रंग काला होना जो प्रकट करता है वह भूमि में जैव पदार्थ की उपस्थिति का। कृषि व्यवसाय में आधुनिकता का प्रतीक क्या है? हरित क्रांति। भारतीय संदर्भ में सामान्यतः नगरीय का अर्थ क्या है? नगरीय का अर्थ होता है जनसंख्या का आकार तथा जन घनत्व का प्रकार। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? कासगंज में। ग्रामीण क्षेत्रों में पेयजल हेतु केंद्र द्वारा स्वजलधारा कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? ऑप्शन सी वर्ष 2002 में। निम्न में से किस राज्य की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है? पंजाब से। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला जिला कौन सा है?
सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला जो जिला है वह है कौन सा? मेरठ। और इस प्रश्न से आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। मेरठ यहाँ पर सबसे आबादी अधिक की पूछी गई है, लेकिन यदि ये यहीं पर पूछ लिया जाता है सबसे ज़्यादा मुस्लिम जनसंख्या वाला धर्म के हिसाब से देखोगे तो रामपुर हो जाएगा, ठीक है। यानी जो रामपुर की जो टोटल पॉपुलेशन है उसमें हिंदुओं की पॉपुलेशन मुस्लिमों की पॉपुलेशन से क्या है, कम है। लेकिन ओवरऑल अगर देखोगे किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है तो मेरठ लगाना आपको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? Balrampur, option B. One report 2019 के अनुसार उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में सबसे कम वन क्षेत्र पाया जाता है? Option A Bhadohi, that is Ravi Sant Ravidas Nagar. सूखा आशंकित क्षेत्र कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? वर्ष 1973 ईस्वी में। किस राज्य के वन और वृक्षावरण में सबसे अधिक वृद्धि हुई है? Option A Karnataka. शाही इकाई व्यवस्था पूरे भारत में कब लागू किया गया है? एक जनवरी 1826 ईस्वी। मैंग्रोव वनों की सर्वाधिक वृद्धि में शीर्ष राज्य कौन सा है? Option B Gujarat. पशुगणना 2017 के अनुसार भारत में घोड़ों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर आप क्या कहोगे दोस्तों? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा पॉइंट थ्री फोर मिलियन। पशुगणना 2017 के अनुसार भेड़ों की संख्या में सब प्रथम राज्य कौन सा है? भेड़, तेलंगाना। अगला प्रश्न है, पशुगणना 2017 की अंतिम रिपोर्ट कब आई? वर्ष 2019। इनमें से सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा जो है वह है उनवांसी, ऑप्शन सी। फिर उनवांसी से बड़ा कंचवांसी, कचवांसी से बड़ा विश्वांसी हो जाता है ना। चलो, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना का ध्येय क्या है, लक्ष्य क्या है? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ग्रामीण आवश्यकताओं की पूर्ति, जैसे कि प्राथमिक शिक्षा, स्वास्थ्य रक्षण, पेयजल, आवास तथा ग्रामीण सड़कें हैं।
उर्दू शायरी में फिराक गोरखपुरी के नाम से प्रसिद्ध कौन है? तो ये है रघुपति सहाय, ऑप्शन डी। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का शुभारंभ कब हुआ है? इसका शुभारंभ 12 अप्रैल 2005 में हुआ है। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना कब प्रारंभ हुई? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा यह है उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार, यानी ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि एक मीटर में कितना इंच होता है? तो एक मीटर बराबर होता है उनतालीस दशमलव चार इंच, ठीक है, thirty nine point four inch होता है। तो इसी के साथ दोस्तों आपका practice set number forty eight complete हो जाता है। अगला practice set number forty nine है। पहला प्रश्न है कि आलू उत्पादन किस क्रांति से संबंधित है? ऑप्शन बी गोल क्रांति। गुलाबी क्रांति का जनक कौन है? Option B Durgesh Patel. राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। अनुसूची 11 के तहत पंचायतों के कार्य क्षेत्र में आने वाले कुल कितने विषय दिए गए हैं? कुल उनतीस विषय हैं, ऑप्शन सी। भारत में पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो पंचायती राज दिवस जो है आपका मनाया जाता है 24 अप्रैल को। भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई थी? भारत में पहले नगर निगम की स्थापना कलकत्ता, ऑप्शन ए। ग्रामीण व नगर समुदाय में एक वैज्ञानिक अंतर निम्न में से किस आधार पर किया जाता है? लोगों के व्यवसाय के आधार पर। भारत में प्रतिवर्ष कृषक दिवस कब मनाया जाता है? 23 दिसंबर। पहली बार कृषि संगणना किस वर्ष कराई गई? वर्ष 1970 ईस्वी। किस अनुच्छेद के तहत नगर पालिकाओं में आरक्षण संबंधी प्रावधान दिया गया है? अनुच्छेद दो सौ तिरालीस टी है। अगला प्रश्न है कि भारत में सहकारी समितियों को किस संविधान संशोधन के तहत जो है संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? सही जवाब है सत्तावनवा सत्तानबेवां संसाधन संविधान संशोधन है, ठीक है, 97।
अगला प्रश्न है कि नई कृषि नीति में कितने क्षेत्रों पर बल दिया गया है? सात क्षेत्रों पर। किस क्रांति को सदाबहार क्रांति के नाम से भी जाना जाता है? इंद्रधनुषी क्रांति। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। कृषि में युग्म पैदावार का आशय क्या है? एक फसल वर्ष में दो या दो से अधिक फसल उगाना। एक भूमि पर दो या दो से अधिक फसल उगाने को क्या कहा जाता है? अंतःफसलीय कृषि। एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होते हैं? एक हेक्टेयर बराबर दो दशमलव चार सात एकड़। खेतों की माप खसरा खतौनी में किस पैमाने पर, खेतों की जो माप खसरा खतौनी में किस पैमाने में अंकित रहता है? हेक्टेयर में, ऑप्शन सी। मीट्रिक इकाई व्यवस्था कब अपनाई गई? एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी। एक मील कितने गज के बराबर होता है? सत्रह सौ साठ गज। भारत का कौन सा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से वृक्षावरण के मामले में प्रथम स्थान पर है? Option A Madhya Pradesh. Bharat में प्रति व्यक्ति दूध उपलब्धता कितनी है? 322 ग्राम प्रतिदिन। दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति बीमा योजना की शुरुआत कब और कहां से की गई है? 25 जुलाई 2015 को पटना से की गई है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत पर्वतीय क्षेत्रों में केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा किस अनुपात में सहायता दी जाती है? सहायता तो दी जाती है वह नब्बे इस टू टेन के रेशियो में। प्रधानमंत्री जो आवास योजना ग्रामीण के तहत इसमें सरकार, केंद्र सरकार का जो व्यय है नब्बे होता है और सौ में दस जो है वो राज्य सरकार का है। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार कितने हिस्से पर वनों एवं वृक्षों का होना आवश्यक है? सही जवाब है आपका ऑप्शन बी तैंतीस प्रतिशत। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिलाओं की संख्या कितनी है? नौ दशमलव पाँच तीन करोड़, ऑप्शन बी। और इसी के साथ आपका प्रैक्टिस सेट नंबर उनचासवां जो है वो कंप्लीट हो जाता है। बढ़ते हैं अगले सेट की ओर। अगला आपका सेट है प्रैक्टिस सेट नंबर फिफ्टी और आप कह सकते हैं यह अंतिम सेट होगा।
पहला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश की कुल आबादी का कितना प्रतिशत हिंदू धर्म से संबंध रखता है? ऑप्शन ए सही जवाब है, उन्यासी दशमलव तिहत्तर प्रतिशत है। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितनी प्रतिशत जनसंख्या गांव में निवास करती है? सतहत्तर दशमलव तिहत्तर प्रतिशत। निम्नलिखित में से कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करता है? बस्ती। उत्तर प्रदेश में दुग्ध सहकारी समिति की स्थापना कब हुई थी? सही जवाब आपका होगा लखनऊ में। बीस सूत्रीय कार्यक्रम किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में प्रारंभ किया गया? इंदिरा गांधी। कृषि लागत व मूल्य आयोग कहाँ स्थित है? दिल्ली में। भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल कौन सी फसल है? सबसे अधिक क्षेत्रफल में जो भारत में फसल है वो है गेहूं। निम्न में से विकसित टर्मिनेटर तकनीकी का उपयोग किस फसल में होता है? चावल में। ग्राम भू प्रबंधन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? गांव का प्रधान, ऑप्शन बी। निम्न में से कौन सा कृत्य ग्राम पंचायतों में सम्मिलित नहीं है? कानून व्यवस्था। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान की स्थापना कहाँ हुई? हैदराबाद में। प्रदेश में भू अभिलेख के रखरखाव का उत्तरदायित्व किसे सौंपा गया है? ऑप्शन डी, जिलाधिकारी। दाखिल खारिज की रिपोर्ट किसके न्यायालय में प्रस्तुत की जाती है? तहसीलदार। निम्नलिखित में से किस समिति ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने की सिफारिश की है? यहाँ पर आपका सही जवाब है एलम सिंघवी प्लस पी के थुंगन समिति, यानी ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत किस भाग को जोड़ा गया है? आप जैसा कि जानते हैं तिहत्तरवां संविधान पंचायती राज रहा, जिसमें कि नौवां जोड़ा गया था। उसके बाद नाइन ए के तहत जो है आपका जोड़ा गया है चौहत्तरवां संविधान संशोधन, आप क्या कहेंगे, म्युनिसिपालिटी को, ठीक है, यानी नगर पालिका। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही जवाब होगा। किस चार्टर अधिनियम के तहत मद्रास, जो कि वर्तमान में चेन्नई, कलकत्ता वर्तमान का नाम कोलकाता तथा बम्बई वर्तमान में इसका नाम मुंबई, तीनों महानगरों में नगर निगम की स्थापना की गई?
जानते हैं कि अभी पढ़ के आ रहे हो, सबसे पहले प्रश्न करके आ रहे हो, सबसे पहला जो नगर निगम रहा कलकत्ता का रहा है, और इसके साथ चेन्नई है ना, मद्रास जिसको आप कहोगे, फिर मुंबई, इनमें स्थापना की गई। तो किस एक्ट के तहत? सही जवाब होगा चार्टर अधिनियम उन्नीस सत्रह सौ तिरानवे। संविधान में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान को किस अनुसूची में रखा गया है? बारहवीं अनुसूची में रखा गया है। पंचायतों की शक्ति, अधिकार और उत्तरदायित्व किस अनुच्छेद में वर्णित है? आर्टिकल तो दो सौ तिरालीस जी है। हरित क्रांति का प्रभाव किन फसलों पर पड़ा था? गेहूं, चावल। किस क्रांति में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि क्षेत्र में संबंधित सभी क्रांतियों का सम्मिलित प्रयोग किया गया है? इंद्रधनुषी क्रांति। उर्वरक के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता के लिए उत्पादन हेतु क्रांति का नाम बताइए। धूसर क्रांति, ऑप्शन डी। भारत में सर्वाधिक भूमि पर किस फसल का उत्पादन किया जाता है? ऑप्शन बी धान। सफेद सोना किस फसल को कहा जाता है? जैसे कि आपने देखा था काला जो सोना था अफीम को कहा जाता, तो यहाँ पर आपको सफेद सोना बताना है। आपका सही जवाब हो जाएगा कपास। भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? इसका नाम है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन ए। अंतिम प्रश्न है, है ना, सेट नंबर 50 का अंतिम प्रश्न है 25वां, और इसी के साथ आप 1250 MCQ को कवर कर लेंगे 50 सेट के साथ। एकल सस्यन किसे कहते हैं? एकल संशयन किसे कहते हैं? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, एक वर्ष में केवल एक ही फसल उगाना। तो दोस्तों इसी के साथ आपने 50 के 50 Practice set एक ही वीडियो में कंप्लीट कर लिया। इसी को आप बार बार देखते रहिए, 1250 MCQ की अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है, और थ्योरी के पार्ट को ही आप कवर करते रहिएगा। दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर यदि नए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन के ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर लेना, ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। Thanks for watching.